हेलो एवरीवन, क्या हाल चाल, कैसे बेटा सब लोग? I hope you all are doing good. सब लोग स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। तो बच्चों, मैं हूँ आपका मैथमेटिक्स टीचर रमित सर और स्वागत करता हूँ आप सभी का India's most efficient and affordable learning platform physics वाला के ऊपर। तो बच्चों, लास्ट लेक्चर में हमने Logarithm ये चैप्टर का फर्स्ट सेशन जो है वो कंप्लीट किया था। लास्ट लेक्चरमध्ये आपण काय केलेलं, laws of logarithm, laws of product, law of quotient, law of exponent, त्यावरती बेस काही क्वेश्चन्स कव्हर केलेली आणि लॉगॅरिथमची नीड काय होती आपल्याला, है ना, कि Logarithm हमको पढ़ना क्यों जरूरी है, Logarithm के बेस पे कैलकुलेशंस को इजीली किया जाता है। तो वो सारी लॉज वगैरह हमने वहाँ पे बेसिक चीज़ें कवर की थी, logarithm to exponential form, exponential to logarithmic form. I hope कि तुमने उस पर बेस जो डीपीपी था बच्चों वो भी लगा लिया है। तो आज का जो सेशन है इसके अंदर हम लोग क्या क्या पढ़ने वाले हैं उस पर जाने से पहले लास्ट लेक्चर का मैं आपको एक क्विक रिव्यू दे देता हूँ कि हमने लास्ट लेक्चर में क्या क्या पढ़ा था। सो हमने क्या क्या पढ़ा था बेटा लास्ट लेक्चर में कि ए की पावर ऑफ एक्स, ए की power of x equals to m, है ना, ए की power of x equals to m, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, एक्सपोनेंशियल फॉर्म। ए की power of x is equals to m is called exponential form, इसको हमने बोला था एक्सपोनेंशियल फॉर्म। और इसका हमने देखा था कि लॉगरिथमिक फॉर्म होता था x is equals to log to the base, log की बेस में ए आ जाएगा ऑफ एम इज कॉल्ड हमने बोला था लॉगरिथमिक फॉर्म, इसको हमने बोला था इज कॉल्ड लॉगरिथमिक फॉर्म, इसको हम लोग बोलते हैं लॉगरिथमिक फॉर्म, इसको बोला था हमने एक्सपोनेंशियल फॉर्म। इसमें आगे हम लोग बढ़े थे, लॉ ऑफ प्रोडक्ट हमने पढ़ा था। लॉ ऑफ प्रोडक्ट क्या होता था, प्रॉपर्टीज पढ़ी थी कुछ बेसिक, उसको भी देख लेते हैं। Log to the base a of one हमेशा जीरो आएगा। Log to the base a of a, अगर यहाँ पे नंबर और इधर नंबर सेम हो जाए तो ये वैल्यू कितना आता था बच्चों, वन आता था। थर्ड हमने देखा था कि log to the base a of m into m अगर रहेगा तो लॉ ऑफ प्रोडक्ट हमने इसको बोला था। इसको लिखते थे अपन log to the base a of m plus log to the base a of n, हम लोग इसको लिख देते थे। फोर्थ अगर बात करें तो log to the base quotient rule हमने पढ़ा था, log to the base a of m by n अगर हम लोग बोले तो ये क्या हो जाएगा बेटा, log to the base a of m minus log to the base a of n, ये ठीक है। तो फिफ्थ की अगर बात करते हैं log to the base a of m की पावर ऑफ एन अगर होगा तो इसको हमने बोला था एक्सपोनेंट लॉ, ये एन को क्या कर सकता है, आगे खींच सकता है, ये एन को क्या कर सकता है, आगे खींच सकता है, ठीक है। तो ये एन को आगे ले लो, सो ये हो जाएगा हमारा एन इज इक्वल्स टू, ये हो जाएगा n into sorry n into log to the base a of m. तो ये था हमारा एक्सपोनेंट लॉ। यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट भी मैं लिख देता हूँ कि जैसे Logarithm को डिफाइन करने के लिए, Logarithm के लिए डिफाइन करने के लिए कंडीशंस थी, उसके पीछे के रीजन भी बताए थे। तो यहाँ पे कंडीशंस क्या थी बच्चों को Logarithm डिफाइन करने की, कि जो Logarithm का बेस रहता है ना वो हमेशा पॉजिटिव चाहिए, base can not be one, one नहीं हो सकता है। उसके बाद में जिस नंबर पे हम लोग लॉग अप्लाई कर रहे हैं वो हमेशा कैसे होना चाहिए बच्चों, पॉजिटिव होना चाहिए। जिस नंबर पे हम लोग लॉग अप्लाई कर रहे हैं वो हमेशा कैसे रहना चाहिए, पॉजिटिव रहना चाहिए।
निगेटिव नंबर का Logarithm हम लोग जो है वो कैलकुलेट नहीं कर सकते वहाँ पे। तो I hope कि ये चीज़ भी तुमको वहाँ पे क्लियर रहेगा। सो आगे बढ़ते हैं। आज की सेशन में हम लोग कौन सी पॉइंट्स कवर करने वाले हैं? तो आज की सेशन में बच्चों हम लोग चेंज ऑफ बेस रूल पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले तो चेंज ऑफ बेस रूल के बाद उस पर बेस कुछ क्वेश्चंस कवर करेंगे। आगे बढ़ते हुए आज की सेशन में हम लोग बेटा logarithmic table जो रहता है ना उसका यूज करके हम लोग फिजिक्स और केमिस्ट्री के भी न्यूमेरिकल सॉल्व करते हैं। सो logarithmic table और एंटी लॉग टेबल कैसे यूज किया जाता है वो भी हम लोग आज की सेशन में कवर करेंगे। और कुछ PYQs भी सॉल्व करेंगे, जैसे दो तीन बेसिक PYQs ही अभी तक अगर मैं बात करूँ तो Logarithm कोरली Logarithm पर आए, वैसे Logarithm मिक्स बाकी चैप्टर्स के साथ में PYQs आते हैं। तो यहाँ पे अभी तक हमारे क्योंकि बाकी बहुत सारे टॉपिक्स कवर नहीं हुए हैं, तो जैसे जैसे वो टॉपिक्स कवर होंगे तो उनमें तुमको मिक्स क्वेश्चंस भी मिलने लगेगी। तो जितना Logarithm की प्रॉपर्टी बेस्ड PYQs है वो मैं आज की सेशन में यहाँ पे कवर करूंगा। सो नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं बेटा, स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। सो लॉज जब मैंने पढ़ाए थे, laws of product, law of quotient, वहां पे मैंने आपको उसका प्रूफ करवा दिया था। तो यहाँ पे चेंज ऑफ बेस रूल होता है, क्या होता है चेंज ऑफ बेस रूल? देखो log to the base a of m को हम लोग क्या लिख सकते हैं, log to the base b of m upon log to the base b of a लिख सकते हैं। इसी को हम लोग बोलते हैं बेटा, इसी को हम लोग बोलते हैं चेंज ऑफ बेस रूल, इसी को हम लोग बोलेंगे चेंज ऑफ बेस रूल, ये ठीक है। तो इसको प्रॉपरली अगर हमको समझना है, देखो log to the base a of x अगर लिखा है तो हम लोग इसको क्या लिख सकते हैं, log to the base, base में कोई भी नंबर लिख सकते हैं, log of x upon log a लिख देते हैं। अब बेस में क्या लिखना है सर, बेस में क्या लिखना है, कोई भी नंबर लिखो, बट यहाँ पे जो नंबर लिख रहे हो ये लिखो। यहाँ मतलब यहाँ पे टेन रखा तो यहाँ पे भी टेन, अगर यहाँ पे ऊपर के बेस में फाइव रखा तो नीचे वाली जो लॉग है उसके बेस में भी फाइव रखोगे, मतलब सेम नंबर रखना है आपको। क्या रखना है बेटा, वहां पे सेम नंबर रखना है। तो इसी को बोलते हैं अपन चेंज ऑफ बेस रूल, इसी को बोलते हैं अपन चेंज ऑफ बेस रूल। पहले बेस ए था, अब बेस जो है वो चेंज होकर कोई भी एक नंबर रख सकते हैं हम लोग सेम, तो बी भी यहाँ पे इन्होंने किया है। ये इसका प्रूफ है, इसको तुम लोग देखोगे तो मेरा अकॉर्डिंगली समझ जाएगा। लॉज ऑफ प्रोडक्ट और लॉ ऑफ क्वोशेंट का जैसे हमने प्रूव किया था कि पहले Logarithm से एक्सपोनेंशियल फॉर्म में जाते हैं, फिर यहाँ पे कोई तो ऐसे एक बेसिक सा रूल यूज करोगे इंडाइसेस का, फिर से उसमें लॉगरिथमिक फॉर्म में आओगे। तो ये जो प्रूफ्स है ये तुमको कहीं पे एग्जाम्स में पूछे नहीं जाने वाले हैं, तो इसका ये देख कर रखो। Laws of product, law of quotient की मैंने प्रूफ तुमको वहां पे बता दी थी, तो इसको डिक्टेट कैसे करना है वो देख लो, ये उसका प्रूफ है, ये देखकर तुम लोग समझ सकते हो। आगे बढ़ते हैं बेटा, क्वेश्चंस पर आते हैं directly. Change of base rule का यूज करेंगे फर्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। सो यहाँ पे log to the base two of eighty one लिखा गया है, यहाँ पे log to the base two of nine लिखा गया है। न्यूमरेटर मध्ये जो लॉग दिलेला आहे त्याला आपण काय लिहू शकतो बघा, log of eighty one upon log of eighty one upon log of two, इसको क्या लिख देते हैं, log of eighty one अपॉन लॉग ऑफ टू लिख देते हैं। सर आपने इनका बेस नहीं लिखा है, तो मैंने बेस कोई भी सेम नंबर मैं लिख सकता हूँ, पहले ही बताया। अगर मैंने अभी बेस नहीं लिखा है इसका मतलब कॉमन LOGARITHM होता था, बेस टेन रहता था उसका। लास्ट लेक्चर में ये भी चीजें बताई थी, कॉमन LOGARITHM जिस जहां पे बेस मेंशन नहीं रहेगा मतलब टेन लोगे। नेचुरल LOGARITHM यानी बेस ई होगा, ई होता था एक इरेशनल नंबर, उसको यूलर्स कांस्टेंट बोलते थे। यहाँ पे आते हैं, इसको लिखेंगे बेटा log of nine upon log of two, इसको लिखेंगे log of nine upon log of two. तो यहाँ पे क्या हो रहा है, log of two log of two cancel out हो गया, log of two log of two यहाँ पे हमारा कैंसिल आउट हो गया। और ये जो चीज बचकर आ रहा है इसको देखो, ये हो गया हमारा लॉग ऑफ एटी वन अपॉन नीचे से आ गया था बेटा लॉग ऑफ नाइन, ठीक है। अब लॉग ऑफ एटी वन को हम लोग क्या लिख सकते हैं, लॉग ऑफ एटी वन को अपन लोग क्या लिख सकते हैं, लॉग ऑफ नाइन का square upon log of nine, log of nine का square upon log of nine. अब क्या करोगे, एटी वन को लिखा नाइन का स्क्वायर, एक्सपोनेंट रूल लगा दो बेटा, तो एक्सपोनेंट रूल से क्या हो जाएगा, ये जो टू है वो आगे खींचा जाएगा, तो ये हो जाएगा two into log of nine upon नीचे में क्या था हमारा, नीचे में था log of nine. So log nine log nine जो हो जाएगा वो कैंसिल आउट हो जाएगा और इसका आंसर आ जाएगा हमारा टू, इसका फाइनल आंसर हो जाएगा हमारा टू। तो यहाँ पे हमने क्या किया, change of base rule use किया, उसके साथ साथ लॉ ऑफ एक्सपोनेंट यूज किया। ये टू को हमने क्या किया है, आगे खींच सकते हैं। लॉग का जो नंबर है उसके पावर में कोई चीज अगर रहता है तो वो ऐसे आगे आ जाता है, ऐसे वो आगे आ जाता है। सो I hope कि एक सिंपल सा क्वेश्चन था, ये तुमको क्लियर रहेगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट स्लाइड के ऊपर, यहाँ पे देखते हैं फिर से ये क्वेश्चन अगर हम लोग देखें, so log to the base two of five upon log to the base two of eleven. तो यहाँ पे लॉ ऑफ क्वोशेंट डायरेक्टली नहीं लगा सकते हो, log of first minus log of second. अगर ऐसे रहता है बेटा log to the base a of m minus log to the base a of n, तो उधर अपन लॉ ऑफ क्वोशेंट लगा सकते थे। अभी यहाँ पे डायरेक्टली लॉ ऑफ क्वोशेंट नहीं लगेगा। तो सिंप्लीफिकेशन करने के लिए क्या करता हूँ, चेंज ऑफ बेस रूल लगाता हूँ न्यूमरेटर में भी और डिनोमिनेटर में भी। सो न्यूमरेटर में मैं लिखता हूँ लॉग ऑफ फाइव डी और इसको लगाता हूँ log five upon log two. इसको क्या लिख सकते हो, log eleven upon log two, log eleven upon log two, minus दिया बीच में, और इसको लिखते हैं अपन, इसको लिखते हैं log five upon log four, log five upon log four, ये हो जाएगा हमारा log eleven upon log four, ये हो जाएगा हमारा log eleven upon log four, ये हो जाएगा हमारा log eleven upon log four. तो ये लॉग फोर, ये लॉग फोर कैंसिल आउट हो गया, ये लॉग टू और ये लॉग टू कैंसिल आउट हो गया, ये लॉग टू और ये लॉग टू हमारा वहां पे कैंसिल आउट हो गया। इसको क्या लिख सकते हैं, देखो बेटा log five upon Log of log five upon log of eleven minus यहाँ पे आएगा आपका log five upon log of eleven, यहाँ पे आएगा आपका log five upon log of eleven. तो ये भी जो वैल्यू है बेटा वो सेम सेम वैल्यू रहने की वजह से कितना आ जाएगा, जीरो, पूरा का पूरा कैंसिल आउट हो जाएगा, एक्स माइनस एक्स हो गया ऐसे बोल दो। सो यहाँ पे फर्स्ट टर्म में भी चेंज ऑफ बेस रूल लगाया, सेकंड टर्म में भी चेंज ऑफ बेस रूल लगाया। अगेन सिंपल क्वेश्चन, बहुत इजीली समझ जाना चाहिए था। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। शो दैट वाली क्वेश्चन है, एल एच एस को लेकर सॉल्व करेंगे और आर एच एस लेकर आएंगे। सो एल एच एस में जो टर्म दिया हुआ है उसको मैं पहले यहाँ पे नोट डाउन कर देता हूँ। सो एल एच एस में हमारे पास में दिया था log to the base y of root of x को मैं थोड़ा ऐसे लिख देता हूँ कि x की power one by two, root x को अपन क्या लिख सकते हैं, x की पावर वन बाई टू। ये हो जाएगा बेटा log to the base z of y cube into log to the base x of, इसको क्या लिखोगे देखो z स्क्वायर और उसकी भी पावर वन बाई थ्री आ जाएगी, z स्क्वायर उसकी power one by three. Law of indices वहां पे हमने यूज किया है कि रूट ऑफ एम तो रूट ऑफ ए अगर ऐसे लिखा रहेगा तो इसको अपन ए की पावर वन बाय एम लिखते हैं। फर्स्ट सेशन में ये बताया था तो ये तुमको क्लियर रहना चाहिए। अभी आगे आते हैं, ये क्या होगा लॉ ऑफ इंडाइसेस से वन बाई टू आगे आ जाएगा बेटा, तो ये हो जाएगा one by two into log to the base y of x into, इसको क्या लिख सकते हो three into log to the base z of y into, ये देखो टू बाई थ्री होगा और वो टू बाई थ्री पूरा का पूरा आगे आएगा, so two by three into log to the base x of z, log to the base x of z। Law of क्या लगाया इधर बेटा, लॉ ऑफ एक्सपोनेंट हमने वहां पे लगाया, तो लॉ ऑफ एक्सपोनेंट हमने वहां पे लगाया। ये जो पावर रहेगा लॉग उसको क्या करेगा, आगे खींच लेगा, जो भी पावर है उसको लॉग क्या करने वाला है, आगे खींचने वाला है। सो ये हो जाएगा बेटा वन बाई टू इंटू, तो ये कैंसिल आउट हो सकती थी चीजें, कैंसिल आउट हो सकती थी, उसको कैंसिल आउट कर देते हैं। सारी मल्टीप्लीकेशन में है चीजें, कंफ्यूज मत होना। ये टू और ये टू कैंसिल आउट हो गया, ये थ्री और ये थ्री कैंसिल आउट हो गया। अब क्या करते हैं, सिंप्लीफाई करने के लिए चेंज ऑफ बेस रूल लगाते हैं, log to the base y of x, log to the base y of x, याला काय लिहू शकतो आपण, log to the base y of x ला काय लिहू शकतो, log of x upon log of y। Sir आप बेस लिख ही नहीं रहे हो, यहाँ पे बेस दोनों सेम सेम रहता है तो मैं टेन टेन कंसिडर करके लिख रहा हूँ, और जब बेस टेन है तो मैं मेरे को लिखने की जरूरत नहीं है। इनटू यहाँ पे हो गया हमारा log of y upon log of, ये क्या हो जाएगा बेटा हमारा z इंटू, ये क्या हो जाएगा बेटा log of z upon log of x, ये क्या हो जाएगा log of z upon log of x। यहाँ पे सारी चीजें कैंसिल आउट हो रही है, देखो ये log x, ये log x कैंसिल आउट हो गया, ये log y, ये log y कैंसिल, ये log z और ये log z भी कैंसिल आउट हो गया, ये log z और ये log z भी कैंसिल आउट हो गया। फाइनल आंसर कितना आ जाएगा बेटा हमारा वन, फाइनल आंसर आ जाएगा हमारा वन। तो again a simple question, laws of indices सॉरी लॉज ऑफ इंडाइसेस पहले यूज किया था। X की पावर वन बाई टू लिख सकते हैं इसको, इसको लिख सकते हैं जेड स्क्वायर की पावर वन बाई थ्री। फिर लॉ ऑफ एक्सपोनेंट LOGARITHM में जो पढ़ा नंबर को वो आगे खींचता है वो कर दिया। और फिर उसके बाद चेंज ऑफ बेस रूल, यहाँ पे अगर बात करें तो क्या यूज किया है हमने इस स्टेज में, चेंज ऑफ बेस यूज किया है, change of base rule use किया है, ऐसे बोल दो। सो आई होप कि हा पॉइंट सुद्धा तुम्हाला क्लिअर असणार आहे, आई होप की हा पॉइंट सुद्धा तुम्हाला क्लिअर असणार आहे। आगे बढ़ते हैं बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर आते हैं, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। प्रूव दैट के फॉर्म वाली ये क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन पे जाने से पहले चेंज ऑफ बेस रूल की और भी कुछ प्रॉपर्टी होती है उसको समझ लेते हैं। तो यहाँ पे मैं उस प्रॉपर्टी को नोट डाउन करवा देता हूं। देखो one upon one upon log to the base a of b, one upon log to the base a of b, इसको क्या लिख सकते हैं अपन, देखो one upon log to the base a of b को log to the base b of a लिख सकते हो। जो नंबर था वो बेस में चला गया, जो बेस में था वो नंबर में आ गया। तो one upon log to the base a of b को क्या लिख सकते हो, one log to the base b of a लिख सकते हो। इसका सिंपल सा प्रूफ हो सकता है, कैसे हो जाएगा देखो इसका प्रूफ अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे अगर देखें इसका प्रूफ बताता हूँ, बट ये प्रॉपर्टी तुम लोग डायरेक्टली याद करो। इस प्रॉपर्टी का प्रूफ मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, यहाँ पे शॉर्ट में मैं तुमको प्रूव करके बता देता हूँ इसका कि कैसे आएगा। तो one upon log to the base a of b, change of base rule से इसको क्या लिख सकते हैं बेटा अपन, log b upon log a लिख सकते हैं। लॉग ए जो है वो ऊपर चला जाएगा, डिनोमिनेटर का डिनोमिनेटर। सो ये हो गया बेटा हमारा log a upon log b। तो इसको हम लोग क्या लिख पाएंगे, लॉग ऑफ बेस में बी आ जाएगा और नंबर में ए चला जाएगा, बेस में बी आ जाएगा, नंबर में क्या चला जाएगा, ए चला जाएगा। तो इजीली इस प्रॉपर्टी को हम लोग याद रख सकते हैं कि one upon log to the base a of b, तो यहाँ पे बेस में ए था, नंबर बी था, तो उल्टा हो गया, बेस में बी आ गया, नंबर के जगह पे ए चला गया, नंबर के जगह पे ए चला गया। सिंपल सा उसका प्रूफ है, तो उसको देख कर रखो। आते हैं इसी प्रॉपर्टी का यहाँ पे यूज करते हैं। एल एच एस अगर हम लोग देखें, सो एल एच एस में क्या दिया हुआ था देखो, one upon log to the base a b of a b c plus one upon log to the base b c of a b c plus, इसको अगर देखें बेटा तो ये क्या हो रहा है, one upon log to the base c a of log to the base c a of a b c था। अब नंबर में ए बी सी है तीनों भी लॉग में, इसको इस प्रॉपर्टी का यूज करो तो ये क्या हो जाएगा, लॉग ऑफ बेस में चला जाएगा, कौन आ जाएगा बेस में, अभी ए बी सी आ जाएगा और नंबर के जगह पे आ जाएगा बेटा ए बी प्लस, इसके केस में भी वही होगा, बेस में चला जाएगा ए बी सी, नंबर के जगह पे आ जाएगा बी सी प्लस ये हो जाएगा लॉग ऑफ बेस में आ जाएगा बेटा हमारा ए बी सी और नंबर के जगह पे चला जाएगा सी ए, नंबर के जगह पे आपका चला जाएगा सी। सो आई होप कि हा पॉइंट सुद्धा तुम्हाला क्लियर असणार है। बीच में प्लस प्लस है और बेस सेम है, बीच में प्लस प्लस है और बेस सेम है, यहाँ पे क्या यूज किया, ये वाला लॉ हमने यूज कर दिया। इसके आगे बढ़ते हैं, ये स्टेप में हमने वो वाली लॉ यूज की। अभी बेस सेम है, लॉ ऑफ प्रोडक्ट यूज करो तो ये हो जाएगा लॉग ऑफ बेस में आ जाएगा A B C, A B into B C into C A, A B into B C into C A. इसी को क्या बोला है बेटा हमने, इसी को बोला है हमने लॉ ऑफ प्रोडक्ट, इसी को हमने बोला है लॉ ऑफ प्रोडक्ट। आगे आते हैं log to the base A B C, base में आ जाएगा ए बी सी, यहाँ पे हो गया ए बी सी का whole square, A square B square C square आ रहा है। देखो A B into B C into C A करोगे तो क्या आ रहा है, A square B square C square, उसको क्या लिख सकते हो, ए बी सी का होल स्क्वायर। क्या लिख सकते हैं बेटा इसको, ए बी सी का होल स्क्वायर। अभी क्या करेंगे, ये जो टू है, ये जो टू है इसको हम लोग क्या कर सकते हैं, आगे खींच सकते हैं। तो ये कैसे बनेगा, two into log to the base A B C of A B C. और ये चीज ध्यान दो, ये जो चीज है ये इसका वैल्यू कितना होगा, वन होगा। अगर बेस और नंबर सेम हो जाए, अगर बेस और नंबर सेम हो जाए तो उसका वैल्यू कितना आ जाएगा, वन। सो टू इंटू वन हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा टू इंटू वन, तो final answer will be two, final answer will be two, मतलब R H S, prove that वाली क्वेश्चन थी तो आर एच एस आ गया। सो आई होप कि हाँ पॉइंट सुद्धा क्लियर है। चेंज ऑफ बेस रूल का ये अप्लीकेशन है या कोरलरी है, ऐसे बोल सकते हो तुम लोग कि one upon log to the base A of B ला अपन काय लिहू शकतो, log to the base B of A, उल्टा लिख सकते हो। तो ये भी चीज जो है वहां पे ध्यान में रखना है तुमको। इसको लिखा, अभी बेस तीनों का सेम है, बेस अगर तीनों का सेम है तो क्या करोगे, नंबर्स जो है वो प्रोडक्ट में आ जाएगी, एडिशन में जो नंबर्स थी वो प्रोडक्ट में आ गई। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। इस क्वेश्चन में भी एक अलग प्रॉपर्टी यूज होने वाला है, उस प्रॉपर्टी को मैं यहाँ पे लिस्ट डाउन कर देता हूँ, उस प्रॉपर्टी को मैं साइड में लिस्ट डाउन कर देता हूँ और उसके बाद एट अ स्ट्रेच सारी प्रॉपर्टीज हम लोग लिख पाएंगे। एट अ स्ट्रेच सारी प्रॉपर्टीज हम लोग एक बार लिख देंगे। तो ये जो प्रॉपर्टी है वो देखो, हमने पीछे एक प्रॉपर्टी पढ़ा है बेटा, law of exponent, log to the base a of x की पावर ऑफ एम, तो इसको क्या लिख सकते हैं, m into log to the base a of x लिख सकते हैं, m into log to the base a of x लिख सकते हैं। ये जो एम है ये आगे आता है, ये ठीक है। अब क्या कर रहा है वो देखो, ये प्रॉपर्टी में जो लिख रहा हूं उसको समझो कि log to the base a of power में एन लिखा ऑफ एम, इसको हम लोग लिख सकते हैं one by n into log to the base a of m, one by n into log to the base a of m. मतलब बेस में जो नंबर है उसके पावर में कुछ तो चीज आ रहा है अभी। लॉ ऑफ एक्सपोनेंट में, लॉ ऑफ एक्सपोनेंट में लॉ ऑफ एक्सपोनेंट में क्या होता है, ये जो नंबर है इसके पावर में कुछ तो रहता है तो वो आगे आ जाता है। यहाँ पे बेस में जो नंबर है, बेस में जो नंबर है इसकी पावर में कोई तो चीज है, तो इसको कैसे करना है, रेसिप्रोकल लेकर आगे लेना है। इसको क्या करना है, रेसिप्रोकल लेकर आगे लेना है। फिर से इस प्रॉपर्टी का प्रूफ, तो इस प्रॉपर्टी का एक सिंपल सा प्रूफ रहेगा, इस प्रॉपर्टी का एक सिंपल सा प्रूफ रहेगा। देखो जिस क्वेश्चन में जो प्रॉपर्टी यूज हो रहा है वो मैं वहीं पे साइड में लिख रहा हूँ, वो मैं वहीं पे साइड में लिख रहा हूँ और उसका प्रूफ भी मैं तुमको शॉर्ट में बता रहा हूँ। अगर किसी बच्चे को लगता है कि सर मुझे प्रूफ भी पता रहना चाहिए तो वो प्रूफ भी तुम लोग लिख सकते हो। आते इस प्रॉपर्टी के प्रूफ पे, तो ये हो गया log to the base a of n of m। तो इसको कैसे लिख सकते हैं बेटा हम लोग, चेंज ऑफ बेस रूल के अकॉर्डिंगली ये हो जाएगा log m upon log of a की power of n, log of m जो नंबर रहता है उसका लॉग और जो बेस में रहता है उसका log, change of base rule यही तो बोलता है। अब ये क्या करेगा, n को आगे लेकर आ जाएगा, सो ये हो गया लॉग m अपॉन, ये n आगे ला लिया एक्सपोनेंट रूल से, तो ये n into log of a। अब ये हो गया वन बाय एन इंटू, इसको फिर से कैसे लिख सकते हो, log to the base a of m लिख सकते हो, तो वही तो लिखा था राइट में। तो इतनी स्टेजेस हमको नहीं करनी है बार बार, सीधे सीधे याद रखेंगे। बेस में जो नंबर है अगर उसके पावर में कोई चीज आता है तो उसको रेसिप्रोकल कर कर आगे लो, उसको रेसिप्रोकल कर कर आगे लोगे। इसको हटा देता हूँ, ये प्रॉपर्टी मेरे अकॉर्डिंगली तुमको कैसे प्रूव किया गया ये क्लियर रहना चाहिए। इसका यूज देखते हैं बेटा, एल एच एस अगर हम लोग देखें तो बेस में ए आ रहा है ना, बेस में ए आ रहा है, ए की स्क्वायर लिखिए यहाँ पे, ए की क्यूब लिखिए यहाँ पे, ए की पावर ऑफ पी लिखिए, तो काफी अच्छा क्वेश्चन है ये। एल एच एस में लिख देता हूँ वहां पे। सो एल एच एस था हमारा log to the base a of x plus log to the base a square of x square plus log to the base a cube of x cube, और ऐसे ही गया था ये log to the base a की power of p into x की power of p into x की पावर ऑफ p। तो दो चीजें यूज होगी, पहले यूज करते हैं लॉ ऑफ एक्सपोनेंट, नंबर की पावर में जो है उसको आगे खींचते हैं, पहले यूज करते हैं लॉ ऑफ एक्सपोनेंट। तो यहाँ पे यूज करने वाले हम लोग law of exponent. Law of exponent से क्या हो जाएगा बेटा, यहाँ पे तो कोई नंबर है ही नहीं ना पावर में, तो ये हो गया log to the base a of x plus ये टू जो है वो आगे आ जाएगा, ये टू जो है वो आगे आ जाएगा। यहाँ पे ध्यान दोगे ये टू, ये थ्री, ये पी, इनको हम लोग आगे खींच लेंगे, तो ये टू को हमने आगे खींच लिया, तो ये हो गया हमारा two into log to the base a square of x plus ये वैसे ही क्या हो जाएगा बेटा हमारा थ्री। तुम लोग मेरे अकॉर्डिंगली तुमको चमक गया होगा कि एक बार क्या लगाना है, लॉ ऑफ एक्सपोनेंट लगाना है, और एक बार जो साइड में प्रॉपर्टी लिखा है वो लगाना है। तो ये three into log to the base a cube of x, मैं स्टेप वाइज कर रहा हूँ ताकि किसी बच्चे का कंफ्यूजन होगा तो वो क्लियर हो जाएगा। ये ए की पावर ऑफ पी और इसके पहले पी आया होगा, इसके पहले क्या होगा बेटा, पी आया होगा। सो ये हो गया p into तो ये plus p into log to the base a की power of p into x, ये ठीक है। तो ये हो जाएगा हमारा log to the base a of x plus two into, अब क्या करते हैं, ये वाली प्रॉपर्टी लगाते हैं। इस प्रॉपर्टी के accordingly one by two into log to the base a of x हो जाएगा। बेस की पावर में कोई नंबर अगर है तो वो रेसिप्रोकल होकर आगे आएगा। तो ये टू अगर था बेस की पावर में तो वन बाई टू आगे लोगे, सो ये थ्री इंटू बेस की पावर में थ्री था तो ये वन बाई थ्री आगे आया, log to the base a of x plus ये हो जाएगा आगे p plus p into one by p into log to the base a of x, log to the base a of x. तो यहाँ पे सारी चीजें कुछ कैंसिल आउट हो रही है, पी पी कैंसिल आउट हो रहा है, थ्री थ्री कैंसिल आउट हो रहा है, टू टू कैंसिल आउट हो रहा है। आगे बढ़ते हैं, ये हो जाएगा बेटा log to the base a of x plus, ये भी कैंसिल आउट हो गया log to the base a of x, ये भी हो गया log to the base a of x, ऐसे ही log to the base a of x ये भी आ गया। कितने बार हो रहा है वो देखो, कितने बार हो रहा है वो p टाइम्स हो रहा है ना, पावर p तक गया था, पावर वन से लेके तो x की पावर वन टू थ्री ऐसे करते करते p तक गया था, मतलब p टर्म्स है। कितने टर्म्स है, p टर्म्स है। तुमको इजी जाने के लिए मैं क्या करता हूँ, log to the base a of x को बाहर निकाल दिया, तो one plus one plus one कितने बार बेटा, p times, one plus one plus one कितने बार हो रहा है, p टाइम्स हो रहा है। तो मेरे अकॉर्डिंगली ये स्टेप भी तुमको क्लियर रहना चाहिए। Log to the base a of x, वैसे p टाइम्स ऐड हुआ था, वैसे p टाइम्स ऐड हुआ था, मैंने अभी का कॉमन निकाल कर बताया ताकि तुमको कंफ्यूजन ना रहे। तो वन प्लस वन प्लस वन कितने बार आएगा, p टाइम्स आएगा। अब ऐसे सोचो वन प्लस वन अगर दो बार किया तो कितना आता है, टू आता है। One plus one three times अगर हम लोग करें तो कितना आएगा, थ्री आएगा। One plus one plus one four times करें तो फोर आएगा। ये क्या कर रहा है, one plus one plus one p times कर रहा है, तो यहाँ पे कितना आएगा, पी आएगा। One plus one plus one p times कर रहा है, इसलिए वहां पे क्या हो जाएगा बेटा, पी हो जाएगा। तो ये हो गया log to the base a of x, into में क्या आ जाएगा हमारा, पी आ जाएगा। इनटू में क्या आ जाएगा हमारा, पी आ जाएगा। सो आई होप कि हा पार्ट तुम्हाला क्लियर असणार आहे कि one plus one plus one p times हो रहा है इसलिए पी आएगा। तो यहाँ पे ध्यान देने वाली बात ये थी, लॉग के नंबर के पावर में कोई चीज आता है तो डायरेक्टली आगे आता है, लॉग का जो बेस है उसकी पावर में कोई नंबर आता है तो उसको रेसिप्रोकल कर कर आगे लेना है। तो ये प्रॉपर्टी भी वहां पे जो है वो ध्यान रखोगे। तो कुछ प्रॉपर्टीज मैंने वहां पे करवाई, उसको हम लोग आगे लिस्ट डाउन भी करेंगे, एक साथ लिस्ट डाउन करेंगे सारी प्रॉपर्टीज को। So change of base rule, उसके पहले की क्वेश्चन में उसका कोरोलरी यूज किया था, उसी का यूज करके ये एक रिजल्ट है, इसको रिकमेंडेड है कि डायरेक्टली याद रखो, है ना। इसका प्रूफ भी बताया। आगे बढ़ते हैं बेटा, आते हैं नेक्स्ट स्लाइड के ऊपर, आते हैं नेक्स्ट स्लाइड के ऊपर।
तो यहाँ पे अगर हम लोग देखें तो एक इक्वेशन फॉर्म वाली क्वेश्चन है हमारे पास में। यहाँ पे अगर हम लोग देखते हैं तो एक इक्वेशन फॉर्म वाली क्वेश्चन है और हमको सॉल्व फॉर एक्स मतलब एक्स की वैल्यू यहाँ पे फाइंड आउट करनी है। तो इस क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे अगर हम लोग देखें तो x plus log to the base ten दिया हुआ था, इधर भी log to the base ten वाली टर्म आ रही है, इधर भी log to the base ten वाली टर्म आ रही है। तो पहले क्या करते हैं, ये जो x है इसको ऊपर भेज देते हैं। उसको ऊपर भेजने के बाद हम लोग क्या कर पाएंगे, लॉ ऑफ प्रोडक्ट यूज कर पाएंगे कि log m plus log n log of m n होता है। तो वो यूज करने के लिए हम लोग उसको पहले ऊपर भेज देंगे। इसको अभी का एज it is लिखता हूँ, बट वैसे कल एक क्वेश्चन किया था तो तुमको समझना चाहिए कि वन के जगह पे हम लोग log to the base ten of ten लिख सकते थे। तो वो आगे बताता हूँ, वन प्लस टू की power of x is equal to, ये हो गया log to the base ten of, ये हो जाएगा हमारा फाइव की power of x plus log to the base ten of six. Question शायद ठीक है, चलो मैं स्टार्ट तो करता हूँ, अगर इसमें प्रिंटिंग मिस्टेक रहेगा तो रुक जाएंगे अपन, वरना तो हो जाएगा, मेरे को पता नहीं है या नहीं। अपन स्टार्ट करते हैं, सिक्स ही होगा अगर लिखा है तो। तो यहाँ पे आते हैं, आगे बढ़ते बेटा, ये जो x है इसको इंटू वन बोलकर, यहाँ पे ध्यान दो, ये जो x है इसको इंटू वन बोलकर मैं क्या करता हूँ, log to the base ten of ten लिख देता हूँ, क्योंकि log to the base a of a कितना होता है, वन होता है। तो उस वन के जगह पे log to the base ten of ten को लिखा, plus log to the base ten of one plus two की power of x is equal to log to the base ten of five की power of x into six, five की power of x into six. Right में लग गया product rule, law of product लगा। ये x फिर से ऊपर जाएगा तो ये हो जाएगा log to the base ten, ten की power of x plus log to the base ten, one plus two की power of x is equal to log to the base ten, six into five की power of x, six into five की power of x. Log m plus log n, तो लेफ्ट साइड में क्या हो जाएगा, log to the base ten of m into n, ten की power of x into one plus two की power of x is equal to log to the base ten of six into five की पावर ऑफ एक्स। और ये लॉग लॉग कैंसिल आउट होता है, ऐसे बोलोगे, कल जैसे क्वेश्चंस किए थे, लॉग लॉग वहां से हट गया, मतलब वो फंक्शन हमने वहां से रिमूव कर दिया। इसको सॉल्व करते हैं बेटा, क्या हो रहा है वो देखते हैं, इसको सॉल्व करते हैं क्या हो रहा है वो देखते हैं। तो अगर मैं इसको सॉल्व करूँ तो ये जो इक्वेशन बन रही है वो कैसे बन रही है, टेन की पावर ऑफ एक्स, इसको टेन की पावर ऑफ एक्स को अंदर मल्टीप्लाई कर दो, इंटू टू की power of x into ten की power of x, six into five की power of x, six into five की पावर ऑफ एक्स। शिफ्ट कर रहा हूँ इधर की स्टेज पर आ रहा हूँ, कंफ्यूज मत करना। क्या कर रहा हूँ प्रॉपरली ऑब्जर्व करो। फाइव की पावर ऑफ एक्स को मैं अभी का टी मान लेता हूँ, या फाइव की पावर ऑफ एक्स से पहले डिवाइड कर दो, चलो डिवाइड बाय फाइव की पावर ऑफ एक्स, फाइव की पावर ऑफ एक्स से डिवाइड कर दो। So divide by फाइव की पावर ऑफ एक्स से अगर मैं डिवाइड करूँ तो क्या आएगा बेटा देखो, ये टेन की पावर ऑफ एक्स अपॉन फाइव की पावर ऑफ एक्स प्लस यहाँ पे अगर देखें तो टू की पावर ऑफ एक्स इंटू टेन की power of x upon five की power of x is equals to six आ गया, इज इक्वल्स टू सिक्स आ गया। मेरे अकॉर्डिंगली ये चीज़ तो क्लियर रहना चाहिए। फाइव की पावर ऑफ एक्स से मैंने क्या किया यहाँ पे डिवाइड कर दिया, तो ये क्या बनेगा बेटा टेन बाय फाइव की होल पावर ऑफ एक्स। इसको ऐसे लिख सकते थे ना अपन, टेन बाय फाइव की होल पावर ऑफ एक्स, है ना। तो इसको मैं जानबूझ के ऐसे लिख देता हूँ, एक स्टेज बढ़ जाएगा बट तुम्हारे डाउट जो है होंगे वो क्लियर रहेंगे। इसकी whole power of x is equal to six. Simplifications कर लो, ये बनेगा बेटा टू की पावर ऑफ एक्स प्लस ये बनेगा फोर की power of x is equal to six. इसको लिखा टू की पावर ऑफ एक्स प्लस टू की पावर ऑफ एक्स का स्क्वायर मैं इसको लिख सकता हूँ। फोर की पावर ऑफ एक्स को हम लोग क्या लिख सकते हैं उसके बाद टू की पावर ऑफ एक्स का स्क्वायर लिख सकते हैं। और यहाँ पे अगर हम लोग प्रॉपरली ऑब्जर्व करें तो एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन रहा है। सो पुट टू की power of x is equal to t बोल दिया। अगर ऐसे करें तो एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन जाएगा, t plus t square is equal to six. So t square plus t minus six is equal to zero. So t plus three into t minus two is equal to zero. T का वैल्यू माइनस ऑफ थ्री और टी का वैल्यू टू, टी का वैल्यू माइनस ऑफ थ्री और टी का value two. So I hope and believe कि हा पार्ट तुम्हाला क्लियर असेल। सिर्फ ये स्टेप मेन था, फाइव की पावर ऑफ एक्स से डिवाइड करोगे क्वाड्रेटिक इक्वेशन बना, तो यहाँ से टू की पावर ऑफ एक्स का वैल्यू माइनस थ्री और टू की पावर ऑफ एक्स का वैल्यू टू। ये ध्यान देना है बेटा कि ये जो वैल्यू है वो डिलीट हो जाएगा, निगेटिव वाला वैल्यू जो है वो डिलीट हो जाएगा। क्यों डिलीट हो जाएगा सर? लॉग का अपन ने जब डेफिनेशन पढ़ा तब देखो ए की power x is equal to m लिखते हैं अपन, ए की power x is equal to m, ये एक्सपोनेंशियल फॉर्म था और ये m हमेशा पॉजिटिव होता है, ये m हमेशा कैसे होता है पॉजिटिव, तो ये वैल्यू निगेटिव आ रहा है ना, यहाँ पे निगेटिव आ रहा है इसलिए इसको हटा दिया, ये निगेटिव आ रहा था इसलिए इसको हटा दिया। तो टू की power x is equal to two, two की power of x is equal to two, वहां से x का वैल्यू फाइंड आउट कर दो। सो टू की power of x is equal to two, यहाँ पे लिखता हूँ टू की power of x is equal to two, तो x का वैल्यू बेटा वन, x का वैल्यू विल बी वन, ये हो जाएगा हमारा फाइनल आंसर, x का value will be one. So I hope कि हा पॉइंट सुद्धा तुम्हाला क्लिअर असणार आहे। काय केलंय आपण बघा, x इंटू वन बोला अपन ने और वो वन के जगह पे हमने क्या लिखा, log to the base ten of ten लिखा। यहाँ पे इसको पहले x को ऊपर भेजा लॉ ऑफ एक्सपोनेंट से, लॉ ऑफ प्रोडक्ट लगाया तो फाइव की power of x into six आया। फिर ये x को ऊपर भेजा और इधर लॉ ऑफ प्रोडक्ट लगाया है ना, तो ये ऐसे आ गया लॉग लॉग कैंसिल। इसके बाद में ये स्टेज के बाद ये एक स्टेज इंपॉर्टेंट है कि फाइव की पावर ऑफ एक्स को अपन ने क्या किया बेटा यहाँ पे डिवाइड किया है, फाइव की पावर ऑफ एक्स से अपन ने क्या किया है वहां पे डिवाइड किया है। उसकी बाद की कैलकुलेशंस देख लो, यहाँ पे लास्ट स्टेज में ध्यान देना है एक्सपोनेंशियल फंक्शन का आउटपुट, ये एक एक्सपोनेंशियल फॉर्म था, उसका आउटपुट कभी निगेटिव नहीं हो सकता है।
इसलिए उस नंबर को हमने वहां पे एलिमिनेट कर दिया। सो आई होप कि हा पॉइंट सुद्धा तुम्हाला एकदम क्लियर असणार है। आगे बढ़ते हैं बेटा, नेक्स्ट स्लाइड के ऊपर आते हैं। नेक्स्ट स्लाइड मतलब Logarithm की जो, अ, Log Table वगैरह है उसको कैसे यूज करना है, उसको कैसे यूज करना है, ये सब हम लोग अभी पढ़ने वाले हैं। तो उस पे जाने से पहले एक प्रॉपर्टी मैं यहाँ पे और पढ़ा देता हूँ, एक प्रॉपर्टी मैं यहाँ पे और पढ़ा देता हूँ कि एक प्रॉपर्टी था बेटा हमारे पास में, एक प्रॉपर्टी और ये पढ़कर रखो जो कि एंट्रेंस की क्वेश्चन सॉल्व करते वक्त तुमको यूज होगा, कि ए की पावर में लॉग, लॉग की बेस में ए ऑफ एक्स यानी एक्स के बराबर आता है, यानी एक्स के बराबर आता है। कैसे याद रखना है सर इसको? नंबर, नंबर की पावर में लॉग, नंबर, नंबर की पावर में लॉग, लॉग की बेस में सेम नंबर। एग्जाम्पल की अगर मैं बात करूं कि टू, टू की पावर में लॉग, सॉरी, और बेस में टू, टू की पावर में लॉग, उसकी बेस में फिर से टू ऑफ एक्स अगर है तो ये एक्स के बराबर आएगा, ये कैंसिल होता है ऐसे समझो, टू की पावर में log to the base two of x. कैसे आता है सर ये प्रॉपर्टी? कल के सेशन में ही बता दिया था इसका प्रूफ, Logarithm टू एक्सपोनेंशियल फॉर्म से आया था, बस क्वेश्चन वहां पे नहीं हो पाए थे तो मैंने अभी आज करवा दिया। अगर वैसे ही सोचो five log to the base five of ऐसे ही लिख देता हूँ, साइन ऑफ एक्स लिख देता हूँ, तो इसका आंसर कितना आएगा बेटा, साइन ऑफ एक्स आएगा। ऐसे एक क्वेश्चन मैं यहाँ पे लिखता हूँ, ऐसे एक क्वेश्चन मैं यहाँ पे लिखता हूँ कि फाइंड, थर्ड क्वेश्चन फाइंड, मान लो अगर हमको ऐसा क्वेश्चन दे दिया जाए फोर की पावर में log to the base two of sine of x plus nine log to the base three of cos of x. अगर मेरे को ये क्वेश्चन सॉल्व करना है, इसकी वैल्यू मेरे को फाइंड करना था, तो उसमें इस प्रॉपर्टी का यूज होगा। कैसे करेंगे वो देखते हैं। फोर की पावर में log to the base two था बेटा, तो फोर को अपन क्या लिख सकते हैं वो देखो, फोर को अपन क्या लिख सकते हैं, टू का स्क्वायर लिख सकते हैं, उसकी पावर में log to the base two of sine of x. Directly तो कैंसिल नहीं होगा क्योंकि इधर बेस फोर है और यहाँ पे लॉग का जो बेस है वो टू है। ये नंबर और ये नंबर सेम रहना चाहिए, वो कैंसिल होके एक्स आता है। ये टू था तो ये भी टू था इसलिए एक्स आया था, ये फाइव था तो ये फाइव था, इसीलिए पूरा कैंसिल होके साइन एक्स आया था। यहाँ पे फोर है और इधर टू है तो कैंसिल नहीं होगा। फोर को लिखा पहले टू स्क्वायर, वैसे ही यहाँ पे नाइन है इधर थ्री है, कैंसिल नहीं होगा। नाइन को क्या लिख सकते हो, नाइन को लिख सकते हैं अपन बेटा थ्री स्क्वायर। ये हो गया था हमारा लॉग टू द बेस में three of cos of x, log to the base में थ्री ऑफ कॉस ऑफ एक्स। आगे बढ़ते हैं, ये मल्टीप्लीकेशन में चला जाएगा तो ये बन जाएगा two into log to the base two of sine of x. क्या हुआ बेटा, टू की पावर में ये दोनों मल्टीप्लीकेशन में जाएंगे तो two into log to the base two of sine of x, ये थ्री की पावर में two into log to the base three of cos of x, three की पावर में two into log to the base, ये टू भी इसके मल्टीप्लीकेशन में चला जाएगा। अब क्या करना है देखो, अब क्या करना है, ये टू को हम लोग साइन एक्स की पावर में भेज देंगे, ये टू को हम लोग कॉस एक्स की पावर में भेज देंगे। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, लॉ ऑफ एक्सपोनेंट लगाया, टू की पावर में log to the base two of sine of x का स्क्वायर प्लस थ्री की पावर में log to the base three of cos of x का स्क्वायर। अब ये कैंसिल आउट हो जाएगा बेटा, देखो two log to the base two, ऐसे टू की पावर में log to the base two, ये ऐसे कैंसिल आउट होता है, ऐसे बोल दो। तो ये क्या आ जाएगा हमारा साइन ऑफ एक्स का square plus cos of x का स्क्वायर। अभी वाला प्रॉपर्टी लगाया ऊपर वाला, सबको पता है sine square theta plus cos square theta कितना होता है, वन। तो इस लॉगरिथमिक एक्सप्रेशन का वैल्यू कितना आएगा, वन आएगा। So I hope and believe कि हा क्वेश्चन सुद्धा तुम्हाला क्लियर है। बहुत ज्यादा आइडिया देगा तुमको ये क्वेश्चन की कैसे ये प्रॉपर्टी लगता है। तो ये बेस और ये नंबर सेम रहेगा तभी वो कैंसिल आउट होता है। यहाँ पे सेम नहीं था तो पहले फोर को लिखा टू स्क्वायर, उसके बाद ये टू और ये मल्टीप्लीकेशन में आ जाएंगे, है ना। इसके पीछे का रीजन भी अगर किसी को चाहिए, ए की पावर ऑफ एम उसकी पावर ऑफ एन अगर रहता है तो इसको हम लोग ए की पावर ऑफ एम एन लिखते हैं बेटा, ए की पावर ऑफ एम एन उसको लिख देते हैं हम लोग, है ना। तो ये दोनों मल्टीप्लीकेशन में चले गए सीधे, two into log to the base two of sine of x, फिर उस टू को ऊपर भेजा लॉ ऑफ एक्सपोनेंट से। सो I hope कि ही स्लाइड सुद्धा तुम्हाला क्लियर असणार है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट स्लाइड के ऊपर आते हैं। नेक्स्ट स्लाइड में अगर हम लोग बात करें तो, अ, कॉमन LOGARITHM और logarithmic Table क्या होता है ये हम लोग यहाँ पे सब पढ़ने वाले हैं। कॉमन LOGARITHM मतलब मैंने तुमको ऑलरेडी बता दिया था कि logarithm to the base ten are called common logarithm. जो भी Log Table तुमने मार्केट से परचेस किया रहेगा तो वहां पे कॉमन LOGARITHM जब हम लोग पढ़ते हैं तो उसका बेस कितना रहता है, टेन रहता है। नेचुरल LOGARITHM में बेस ई रहता है, वो भी बता दिया है। यहाँ पे कुछ चीजें इन्होंने लिखी है उसको अंडरस्टैंड करते हैं कि टेन स्क्वायर यानी कितना होता है बेटा, हंड्रेड होता है। टेन स्क्वायर यानी कितना होता है, हंड्रेड होता है। इसका अगर हम लोग लॉगरिथमिक फॉर्म ले तो log to the base ten of hundred, log to the base ten of hundred, इसका वैल्यू कितना आएगा, टू आएगा। इसका वैल्यू कितना आएगा, टू आएगा। Log to the base ten of thousand, log to the base ten of thousand, इसका वैल्यू कितना आ रहा है, थ्री आ रहा है। तो लॉग ऑफ हंड्रेड का वैल्यू टू आया, लॉग ऑफ थाउजेंड का वैल्यू कितना आया, थ्री आया। इसका मतलब हंड्रेड और थाउजेंड के बीच में जितने भी नंबर हैं उनका लॉग अगर मैं कैलकुलेट करूं तो उसका आने वाला वैल्यू टू और थ्री के बीच में होगा। लॉग ऑफ हंड्रेड टू है, लॉग ऑफ थाउजेंड थ्री है। तो अगर मैं बोलता हूं तुमको कि लॉग ऑफ सर आप फोर हंड्रेड का वैल्यू बताओ, तो ये वैल्यू क्या होगा बेटा, टू पॉइंट समथिंग होगा। ये वैल्यू कितना होगा, टू पॉइंट समथिंग, टू और थ्री के बीच में होगा। अगर मैंने तुमको बोला log to the base ten of six hundred का वैल्यू बताओ, तो ये भी वैल्यू टू पॉइंट समथिंग होगा, क्योंकि लॉग ऑफ हंड्रेड टू है और थाउजेंड थ्री है, तो टू और थ्री के, सॉरी हंड्रेड और थाउजेंड के बीच में जितने नंबर आएंगे उन सभी का लॉग का वैल्यू अगर हम लोग फाइंड करें तो वो कितना आएगा, टू और थ्री के बीच में आएगा, मतलब टू पॉइंट समथिंग आएगा, मतलब टू पॉइंट समथिंग वहां पे आएगा। तो यही इन्होंने लिखा है।
यही इन्होंने लिखा है कि 764 एक नंबर इन्होंने लिखा बेटा, तो 764 जो है वो 100 और 1000 के बीच में आता है। अब 764 अगर 100 और 1000 के बीच में आता है तो लॉग ऑफ 764 की वैल्यू क्या हो जाएगी, 2 और 3 के बीच में रहेगी। So log to the base 10 of 764 इसका वैल्यू 2 और 3 के बीच में हमारा रहने वाला है। इसका वैल्यू जो है बेटा वो 2 और 3 के बीच में हमारा रहने वाला है, तो 2 पॉइंट समथिंग उसका वैल्यू आएगा, ऐसे हम लोग उसको बोल देंगे। आगे बढ़ते हैं, तो यही उन्होंने वहां पे लिख दिया is number between 2 and 3, so 2 plus के फॉर्म का रहेगा। तो यहाँ पे मेन बात जो है वो ध्यान दो कि part 2 is called characteristics, part 2 is called characteristics और फ्रैक्शनल पार्ट के is called mantissa, fractional part के is called mantissa. इसको और समझते हैं कि log to the base 10 of 10 1 होता है, log to the base 10 of 100 ये 2 होगा, log to the base 10 of 1000 ये 3 होगा। तो अगर मैं 10 से लेके तो 100 के बीच का कोई नंबर का लॉग निकालूं, तो अगर मैंने तुमको बोला log of log to the base 10 of 48 का वैल्यू निकालो, तो ये क्या होगा बेटा, 1 और 2 के बीच में होगा। ये क्या होगा वैल्यू, 1 और 2 के बीच में होगा, 1 पॉइंट समथिंग आएगा। तो 1 हो गया उसका कैरेक्टरिस्टिक्स, और जो भी फ्रैक्शनल पार्ट आगे आने वाला है उसको बोलेंगे हम लोग मेंटिसा। अब ये दोनों भी चीजें हम लोग जो है वो कैलकुलेट कर सकते हैं यूजिंग Log Table. ये सारी चीजें हम लोग फाइंड आउट कर पाएंगे यूजिंग Log Table. तो ये उसके पीछे का बेसिक थ्योरी था कि कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होता है, मेंटिसा क्या होता है, ये हमने यहाँ पे बेसिक वे में समझा है। आगे बढ़ते हैं, कैरेक्टरिस्टिक्स फाइंड आउट करने के लिए बहुत ज़्यादा सिंपल वे में तुमको बताने वाला हूँ। हो सकता है कि किसी बच्चे ने अगर कॉलेज वगैरह में पढ़ा है तो उन्होंने कुछ रूल्स वगैरह लिख कर देते हैं, वो उनको याद करना बहुत डिफिकल्ट हो जाता है, तो उससे नहीं पढ़ने वाले अपन। अपन पढ़ने वाले हैं एक सिंपल सा फॉर्मेट से, कैसे पढ़ेंगे वो देखते हो। तो जो भी नंबर हमको दिया है और उसका अगर हमको कैरेक्टरिस्टिक्स फाइंड आउट करना है तो number whose characteristics to be find can be written in the form of, so write the given number, यहाँ पे सिर्फ लिख कर रखता हूं मैं, राइट गिवन नंबर, या हिंदी में लिखता हूं गिवन नंबर को, गिवन नंबर को एक डिजिट के बाद, गिवन नंबर को एक डिजिट के बाद या आफ्टर वन डिजिट, एक डिजिट के बाद, एक डिजिट के बाद डेसिमल पॉइंट देकर रिप्रेजेंट करो, and ten की पावर गिव्स कैरेक्टरिस्टिक्स, टेन की पावर गिव्स कैरेक्टरिस्टिक्स। देखते ही सर आपने क्या लिख दिया। आता है बेटा यहाँ पे अगर मैं यहाँ पे नंबर्स लिख रहा हूँ और आपको कैरेक्टरिस्टिक्स बताने हैं, यहाँ पे मैं कुछ नंबर्स लिखता हूँ, उसके आपको कैरेक्टरिस्टिक्स बताना है, तो यहाँ पे नंबर्स हम लोग लिख देंगे और हमको उसका बताना है बेटा कैरेक्टरिस्टिक्स। मान लो एक नंबर है 8.704, तो यहाँ पे क्या हुआ बेटा, ऑलरेडी जो गिवन नंबर है वो एक डिजिट के बाद डेसिमल देकर लिखा हुआ है। ऑलरेडी जो गिवन नंबर है वो एक डिजिट के बाद डेसिमल देकर लिखा हुआ है, तो इसको अपन क्या लिखेंगे, 8.704 इंटू टेन की पावर जीरो इंटू टेन की पावर जीरो इंटू टेन की पावर जीरो। तो इसका कैरेक्टरिस्टिक्स की अगर मैं बात करूं तो ये जो पावर में जीरो लिखा हुआ है, ये जो पावर में जीरो लिखा हुआ है, यही इसका कैरेक्टरिस्टिक्स है, यही इसका कैरेक्टरिस्टिक्स है। तो इस नंबर का कैरेक्टरिस्टिक्स कितना हो गया बेटा, जीरो हो गया। अगर वैसे ही बात करें कि मान लो मैं लिखता हूं कि 87.04, तो पहले आप लोग इसको कैसे लिखोगे, 8.704 इंटू टेन की पावर वन इंटू क्या लिखोगे, टेन की पावर वन। हमेशा नंबर को एक डिजिट के बाद डेसिमल देकर लिखना है, वो देते वक्त कैसे भी दो, पहले हम लोग उसको ऐसे लिखेंगे कि एक डिजिट के बाद डेसिमल आना चाहिए। तो 87.04 ला अपन कसं लिहिणार आहे, 8.704 इंटू टेन, टेन की पावर वन। तो यहाँ पे अगर मैं कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करूँ तो ये जो टेन का पावर है यही इसका कैरेक्टरिस्टिक्स है, यही इसका कैरेक्टरिस्टिक्स है। अगर मैं बात करूं कि 1204 एक नंबर है, याला आपण काय लिहिणार आहे, एका डिजिट नंतर डेसिमल देऊन लिहायचं आहे। सो 1.204 इंटू इसको लिखेंगे बेटा अपन टेन की पावर ऑफ थ्री। सोच कर देखो, टेन की पावर ऑफ थ्री मतलब थाउजेंड से जब तुम इसको मल्टीप्लाई करोगे तो ये पूरा का पूरा नंबर ऐसे आ जाएगा। मेरे को ये तो तुम पे भरोसा है कि तुम लोग इसको ऐसे लिख सकते हो, तो ये हमने लिखा इसको, और ये जो पावर है इसी को हमने बोला बेटा कैरेक्टरिस्टिक्स। तो यहाँ पे और भी कुछ नंबर्स के लिए हम लोग ले लेते हैं। मान लो अगर मेरे पास में नंबर है 0.123 है बेटा, है ना, तो इसको मेरे को क्या करना रहेगा, पहले एक डिजिट के बाद डेसिमल के फॉर्म में लिखना है। तो इसको मैं कैसे लिखूंगा, 1.23 इंटू टेन की पावर माइनस वन, यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना है, 1.23 इंटू टेन की पावर माइनस वन है ना, 1.23 अपॉन टेन जर अपन लिहिलंय, टेन की पावर माइनस वन यानी डिवाइड में जाएगा, तो ये क्या बन जाएगा 0.123। तो तुम्हारा जो क्वेश्चन था वो एज इट इज है, तो one zero point one two three ला अपन one point two three into ten की पावर माइनस वन लिख सकते हैं। ये जो पावर में है इसको अपन क्या बोलेंगे, इसका कैरेक्टरिस्टिक्स। तो ये हो गया हमारा 1 बार। तो जब ऐसे भी नंबर आए तो कंफ्यूज नहीं होना है। मान लो 0.08704 था, तो इसको अपन कैसे लिखेंगे बेटा, 8.704 इंटू टेन की पावर, अब देखो एक जीरो लेना है उधर तो हो जाएगा माइनस वन, फिर से और एक लेना है तो ये हो जाएगा टेन की पावर माइनस ऑफ टू, ये हो जाएगा टेन की पावर माइनस ऑफ टू। तुम लोग लिख कर देखो, मेरे अकॉर्डिंगली तुमको वो क्लियर है। सो निगेटिव नंबर के लिए ऐसे टू बार लिखा है, वन बार लिखा है, पढ़ना कैसे वो समझ लो। So minus one minus two ना लिखते हुए वन बार टू बार ऐसे फॉर्म में उसको हम लोग लिखने वाले। सो कैरेक्टरिस्टिक्स गिवन नंबर का कैसे फाइंड आउट किया जाता है ये तुमको यहाँ पे बहुत इजीली समझ जाना चाहिए था। क्या करना है, गिवन नंबर को एक डिजिट के बाद डेसिमल देकर लिखना है। उसके लिए टेन की पावर का फॉर्म का यूज करेंगे। टेन की पावर में जो भी नंबर रहेगा वही हमको कैरेक्टरिस्टिक्स दे देगा। टेन की पावर में जो भी नंबर रहेगा वही हमको क्या करेगा बेटा, कैरेक्टरिस्टिक्स वहां पे देने वाला है। तो कैरेक्टरिस्टिक्स तो क्लियर है। अब किसी नंबर का जब हम लोग लॉग निकालते हैं तो वो होता है sum of characteristics plus mantissa. किसी भी नंबर का अपन लॉग अगर निकालते हैं तो उसको कैरेक्टरिस्टिक्स प्लस मेंटिसा के फॉर्म में पढ़ते हैं अपन। अब कैरेक्टरिस्टिक्स हमने निकालना पढ़ लिया, किसी भी नंबर का कैरेक्टरिस्टिक्स हम लोग निकाल सकते हैं। अब आते हैं मेंटिसा के ऊपर बेटा कि किसी भी नंबर का मेंटिसा कैसे फाइंड आउट किया जाता है। पहली बात तो मेंटिसा जो है it is a number between, देखो वो क्या था, टू प्लस के था ना, तो वो जो नंबर है वो हमेशा जीरो से वन के बीच का ही रहेगा, फ्रैक्शनल नंबर रहेगा। It is a number between, it is a number between, it is a number between zero and one always, हमेशा जीरो और वन के बीच का ये नंबर रहने वाला है। जीरो और वन के बीच का ही हमेशा नंबर रहेगा, zero point two, zero point five four जो भी रहेगा ये वैल्यू आएगी। Find from log table, find from कहां से फाइंड करता है mantissa, find from log table. अब इसका यूज करने, मेंटिसा फाइंड करने के लिए Log Table का यूज होता है। अगर मैं तुमको नंबर दे रहा हूं और उसका मेंटिसा हमको फाइंड आउट करना है, अगर हम लोग तुमको नंबर दे रहे हैं और इसका मेंटिसा आपको बताना है बेटा, तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ नंबर और इधर लिखते हैं अपन उसका मेंटिसा। तो जो भी नंबर हम लोग ले, तो eight seven, eight point seven zero four जो नंबर आ रहा है ध्यान में वो लिख रहा हूँ, एट पॉइंट सेवन जीरो फोर ये नंबर था, इसका मेंटिसा निकालना है। तो फाइंड फ्रॉम Log Table. अब फाइंड करते वक्त क्या करना है बेटा, रिमूव डेसिमल पॉइंट। जो भी नंबर का मेंटिसा तुमको फाइंड करना है उसके लिए प्रोसेस क्या होता है वो ध्यान दो। जो भी नंबर दिया गया है इसमें से डेसिमल पॉइंट को कंप्लीटली हटा दो। तो क्या करना है इसका step one, remove decimal point. Step one find करने के लिए स्टेप वन होता है remove decimal point, remove decimal point. Decimal points को कंप्लीटली हटा दो। जिस भी नंबर का तुमको मेंटिसा फाइंड करना है उसमें से कंप्लीटली डेसिमल पॉइंट्स को हटा दो। अब step two, first two numbers, first two numbers row लिखता हूं यहां पे, थर्ड नंबर एंड फोर्थ में फोर्थ मीन डिफरेंस। क्या चीज है ये लिख कर रखता हूं, तुमको अंडरस्टैंड होगा। फोर्थ का क्या देखना है तुमको, मीन डिफरेंस देखना है। आते हैं इस पे, अगर इसका मेरे को मेंटिसा निकालना है तो डेसिमल हटा दिया इसका, इसका अगर मेरे को मेंटिसा निकालना है तो मैंने क्या किया बेटा, इसका डेसिमल जो है वो हटा दिया यहाँ से। डेसिमल अगर मैं हटा दूं, डेसिमल अगर मैं हटा दूं, यहाँ पे मैं वो एग्जाम्पल लिखता हूं, मेंटिसा ऑफ 8.704। तो हमने क्या किया, 87 डेसिमल हटा दो तो नंबर क्या बन जाएगा, 8704। डेसिमल हटा दो नंबर बन जाएगा 870। अब क्या करना है, 87 का रो देखना है Log Table में जाके। तो यहाँ पे आते हैं हम लोग Log Table पे, यहाँ पे आते हैं बेटा हम लोग Log Table पे। मेंटिसा निकाला कैसे जाता है, तो ये हम लोग देख रहे हैं अभी Log Table। अगर तुम लोग Log Table देखोगे तो क्या करना था, 8704 ये नंबर था हमारा, 8704 अगर नंबर है तो 87 पहले दो डिजिट है, तो ये आ गया 87 वाली रो में, 87 पहले दो डिजिट है तो ये आ गया बेटा हम लोग 87 वाली रो में। तुम्हारे पास में भी वहां पे Log Table प्रेजेंट है, आपके पास भी वहां पे Log Table है, तो उसको आप देख सकते हो, है ना। इसको मैं थोड़ा सा अभी का जूम कर देता हूं, इसको अभी का थोड़ा जूम कर रहा हूं मैं ताकि तुमको चीजें क्लियरली दिखे। तो क्या करना था, पहले जो दो नंबर्स हैं, है ना, 8704 था, तो 87 पहले दो डिजिट उठाए तो 87 आया। सो 87 वाली रो में जाओ, 87 वाली रो में जाओ, तो ये जा रहा है बेटा हम लोग 87 वाली रो में। अब 87 वाली रो में जाकर क्या करना था, जो भी थर्ड डिजिट है, जो भी थर्ड डिजिट है, यहाँ पे देखो थर्ड डिजिट का नंबर उठाओ, उसमें mean difference of fourth digit को ऐड करो। थर्ड डिजिट का नंबर उठाओ, फोर्थ डिजिट का मीन डिफरेंस ऐड करो। थर्ड डिजिट क्या है देखो 8704 ना, तो थर्ड डिजिट है 0, तो 87 में गया, थर्ड डिजिट 0 था, थर्ड डिजिट 0 था। तो यहाँ पे अगर हम लोग देखें, एक मिनट रुक जाओ, थोड़ा सा प्रॉब्लम जा रहा है, ठीक है, इसको फिर से जूम ये करना पड़ेगा मेरे को, ठीक है।
ये क्या किया बेटा मैंने 87 वाली रो में गया, तुम्हारे पास में Log Table लेकर बैठना एक्सपेक्टेड है। 87 वाली रो में जाने के बाद तुमको क्या करना था वो देखो। 87 वाली रो में जाने के बाद हमको क्या करना है वो देखो। थर्ड नंबर जीरो है तो जीरो वाली कॉलम में आ जाओ, जीरो वाली कॉलम में आ जाओ। ये 87 वाला रो में गया, 87 वाली रो में जाने के बाद जीरो वाला कॉलम अगर मैं देखूं तो ये नंबर मिलेगा, जीरो वाली कॉलम, तो ये क्या हो गई, ये नंबर हो गई हमारी 9395, ये वाली नंबर हो गई बेटा हमारी 9395। अब इसमें क्या करो, जो फोर्थ डिजिट है 8704 ये नंबर था हमारा, 8704 ये नंबर था। 87 वाला रो लिया हमने, जीरो वाला कॉलम देखा, जीरो वाला कॉलम मैच किया तो 9395 मिला। तो ये 9395 क्लियर रहना चाहिए। आगे बढ़ रहे हैं, फोर्थ डिजिट है 4, तो 4 का मीन डिफरेंस दोगे, 4 का मीन डिफरेंस दोगे तो 4 का मीन डिफरेंस देखो बेटा, 4 का मीन डिफरेंस अगर देखें हम लोग तो 4 का मीन डिफरेंस 2 है, तो इसमें 2 ऐड कर दो तो क्या आएगा 9397, क्या आ जाएगा 9397। तो मेरे अकॉर्डिंगली तुमको क्लियर रहना चाहिए। यहाँ पे मैं कैलकुलेशन लिखकर बताता हूँ तुमको कि 87 वाली रो में जाना था, 0 वाली कॉलम में जाना था और 4 जो है इसकी मीन डिफरेंस में जाना है, 4 की मीन डिफरेंस में जाना है। जब मैं 0 वाली कॉलम में जाऊंगा तो मेरे को क्या मिला 9395 मिला, 4 का मीन डिफरेंस था 2, दोनों को ऐड किया 9395 प्लस 2 तो कितना हुआ बेटा 9397 आया। और मेंटिसा मैंने तुमको पहले ही बोला 0 से 1 के बीच का होता है, तो ये 0.9397 लिखना है, ये लिखना था तुमको 0.9397। मेंटिसा लिखते वक्त 0 पॉइंट के साथ लिखो, मेंटिसा हमेशा 0 से 1 के बीच का नंबर होता है। और देखते हैं बेटा मेंटिसा ही निकालना है हमको अभी, ठीक है, सिर्फ 0.01234। अगर इसकी कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करूं तो इसका कैरेक्टरिस्टिक्स क्या आएगा, एक डिजिट हटाने के लिए 10 की पावर माइनस वन, दूसरा उधर लेने के लिए 10 की पावर माइनस टू, और एक उधर आएगा 10 की पावर माइनस थ्री, 10 की पावर माइनस टू तक आ जाएगा। इसको अगर लिखना है तो 1.234 इंटू 10 की पावर माइनस टू लिखोगे तुम लोग, कैरेक्टरिस्टिक्स माइनस टू होगा। अब आते हैं मेंटिसा पे, तो इसके मेंटिसा के लिए क्या करोगे बेटा, देखो इसके मेंटिसा के लिए 1 2 वाली रो में जाओगे, 1 2 वाली रो में जाओगे, उसके बाद 3 वाले कॉलम में आओगे, 3 वाली कॉलम में आओगे, और इसके बाद फोर्थ नंबर 4 है तो इसको मैं चेंज करके 5 करता हूं, वरना तुम कंफ्यूज हो जाओगे। जो भी नंबर रहे यहाँ पे, जो भी नंबर रहे उसका मीन डिफरेंस है 1 2 3 5 लिखता हूं। तो यहाँ पे क्या करना है तुमको, 5 जो है इसका देखना है तुमको बेटा मीन डिफरेंस, फाइव जो है इसका देखना है तुमको मीन डिफरेंस। क्या करना था देखो, पहले डेसिमल पॉइंट को हटा दो, मेंटिसा के लिए डेसिमल पॉइंट को हटा दो, चार डिजिट नंबर रहेगा, पहले दो डिजिट वाली रो में जाओगे, थर्ड जो नंबर है उसकी कॉलम में आना है, थर्ड जो नंबर है उसकी कॉलम में आना है, फोर्थ वाले का मीन डिफरेंस देखना है। सो वन टू वाली रो में जाएँगे, कैसे करेंगे आगे देखते हैं। वन टू वाली रो में जाओगे, सो ये हमारा है वन टू वाला रो हमने सिलेक्ट किया, वन टू वाली रो में जाकर क्या करना था हमको, थ्री वाला कॉलम, सो ये थ्री था, तो यहाँ पे नंबर देखोगे तो ये आ गया zero point sorry zero eight nine nine, number क्या आ गया बेटा जीरो एट नाइन नाइन, तुम अपने Log Table में देख सकते हो। फाइव का मीन डिफरेंस, फाइव का मीन डिफरेंस इज सेवनटीन, फाइव का मीन डिफरेंस इज सेवनटीन। दो नंबर लिखने वाला हूँ जीरो एट नाइन नाइन, यहाँ पे अगर मैं जाता हूँ तो ये नंबर तुमको मिलेगा बेटा जीरो एट नाइन नाइन। और फाइव का मीन डिफरेंस अगर हम लोग देखते हैं तो फाइव का मीन डिफरेंस आएगा मेरा सेवनटीन, फाइव का मीन डिफरेंस आएगा मेरा सेवनटीन। इसको ऐड कर दो, zero eight nine nine plus seventeen अगर मैं करूँ तो ये सिक्स हो गया, इधर ऐड करता हूँ तो ये टेन प्लस वन इलेवन और इधर ऐड किया ये जीरो, तो ये जीरो नाइन वन सिक्स। तो इसका मेंटिसा अगर मेरे को लिखना है तो ये हो जाएगा zero point zero nine one six. Mantissa तुमको जीरो पॉइंट के साथ लिखना है, ये जो भी नंबर आएगा ऐड करके उसको जीरो पॉइंट के बाद ही लिखना है। तो यहाँ पे थोड़ी चीजें अलग है, जीरो पॉइंट के बाद में ही तुमको क्या करना है बेटा उसको लिखना है। तो यहाँ पे फोर्थ स्टेप अगर बोले, so write number after, write addition after zero point, write addition after zero point, write addition after zero point. Zero point के बाद में जो भी तुम्हारा एडिशन आ रहा है वो लिख दो। तो इसका मेंटिसा हुआ था zero point nine three nine seven, इसका मेंटिसा हुआ था zero point zero nine one six, इसका मेंटिसा हुआ था zero point zero nine one six. तो आई होप कि कैरेक्टरिस्टिक्स और मेंटिसा कैसे निकालते हैं ये तुमको क्लियर है। इन दोनों का यूज किया जाता है कंप्लीट लॉग का वैल्यू निकालने के लिए, इन दोनों का यूज किया जाता है बेटा कंप्लीट लॉग का वैल्यू निकालने के लिए। अगर मैं तुमको बोल रहा हूं इसका वैल्यू निकाल कर बताओ, एक क्वेश्चन ले लेते हैं हम लोग, लॉग ऑफ 87.04, जानबूझकर वही ले रहा हूं फिर से। इसका अगर हमको वैल्यू निकालना है तो ये क्या होता है, ये वैल्यू होता है बेटा कैरेक्टरिस्टिक्स प्लस मेंटिसा। इसका कैरेक्टरिस्टिक्स निकालो पहले, तो कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ ये नंबर अगर हम लोग ले लें Eight seven point zero four. तो इसको अपन पहले कैसे लिखेंगे, एक डिजिट के बाद डेसिमल देकर लिखेंगे। तो 8.704 इंटू टेन की पावर ऑफ 1 ऐसे फॉर्म में इसको हम लोग लिखेंगे। तो इसका जो कैरेक्टरिस्टिक्स होगा वो कितना हो जाएगा, ये हो गया इसका कैरेक्टरिस्टिक्स, ये हो गया इसका कैरेक्टरिस्टिक्स, कितना हो गया बेटा इसका कैरेक्टरिस्टिक्स 1। अब हम लोग इसका निकालने वाले हैं मेंटिसा, अब हम लोग इसका निकालने वाले हैं मेंटिसा। सो फॉर मेंटिसा क्या करेंगे मेंटिसा के लिए, ये eighty seven, eight seven point zero four है, उसका डेसिमल हटा दो कंप्लीट, चार डिजिट नंबर बन जाएगा 8704। 87 वाली रो में जाओगे, 0 वाली कॉलम में जाओगे और फोर्थ डिजिट जो है 4, इसका मीन डिफरेंस देखोगे, ये तो हमने थोड़ी देर पहले ही निकाला। ये जो वैल्यू आया था ये कितना आया था बेटा, ये आया था हमारा 9395, 9395 और ये हमारा मीन डिफरेंस 2 आया था। तो मेंटिसा की अगर बात करें तो इसका मेंटिसा कितना आ रहा है, इन दोनों का एडिशन करो तो कितना हो जाएगा 9397, बट 0 के बाद डेसिमल देकर लिखना है वो एडिशन, 0 के बाद डेसिमल देकर लिखना है वो एडिशन। तो ये हो गया इसका मेंटिसा। तो देयरफॉर फाइनल आंसर क्या होगा वो देखो, फाइनल आंसर क्या होगा वो देखो, आंसर हो जाएगा बेटा लॉग ऑफ 87.04 अगर मेरे को निकालना है तो इसका कैरेक्टरिस्टिक्स था 1, तो 1 प्लस मेंटिसा था इसका 0.9397, तो ये वैल्यू हो गया हमारा 1.9397। अब ये जो भी कैलकुलेशन कर रहे हैं हम लोग, इसके लिए वैसे कैलकुलेटर अवेलेबल रहता है, बट तुम लोग अभी 11th में हो तो तुमको 11th में जो न्यूमेरिकल्स करने हैं उसके लिए कैलकुलेटर प्रोवाइडेड नहीं है। तो जो भी कैलकुलेशंस तुमको करनी रहेगी बेटा, बड़ी बड़ी मल्टीप्लिकेशंस वगैरह, वो सारा तुम लोग Log Table का यूज करके करते हो, इसलिए हमको ये पूरा का पूरा गधा मेहनत करना है, वरना इसका कोई बहुत ज़्यादा अभी यूज नहीं होता है। कैलकुलेटर अवेलेबल है, सारे लोग कैलकुलेटर से सॉल्व कर लेते हैं। तो बस इसको देख कर रखो कि लॉग की वैल्यूज हमने कैसे फाइंड आउट कर ली। तो लॉग ऑफ 87.04 इज 1.9397, ये तो ऑब्वियस है। 87.04 किसके बीच का नंबर है, 10 और 100 के बीच का नंबर है। लॉग ऑफ 10 1 होता है, लॉग ऑफ 100 2 होता है, तो 1 और 2 के बीच का वैल्यू आने वाला है, 1 और 2 के बीच का वैल्यू आने वाला है। सो 1.9397 ये हो गया उसका कंप्लीट लॉग का वैल्यू, ये हो गया उसका कंप्लीट लॉग का वैल्यू। और एक एग्जांपल अगर हम लोग यहाँ पे लें, और एक एग्जांपल अगर हम लोग ले यहाँ पे कि लॉग ऑफ इसका वैल्यू निकाल कर बताओ, रैंडम नंबर में लेता हूँ, लॉग ऑफ 0.04975। तो पहले बेटा इसको लिखेंगे हम लोग, कैरेक्टरिस्टिक्स हमको अगर फाइंड आउट करनी है तो इसको हम लोग लिखेंगे, नंबर था हमारा Zero point zero four nine seven five, इसको हम लोग लिखेंगे पहले four point nine seven five. Characteristics निकालने के लिए एक डिजिट के बाद डेसिमल देकर लिखना है, इनटू टेन की पावर में कितना आएगा वो देखो, माइनस वन किया तो इधर आ जाएगा एक बार, और एक बार कर दिया तो माइनस टू, तो कैरेक्टरिस्टिक्स कितना हो जाएगा इसका माइनस टू, ये हो गया इसका कैरेक्टरिस्टिक्स, कैरेक्टरिस्टिक्स हो गया इसका बेटा माइनस ऑफ टू। तो ऐसे टू बार लिखेंगे, कैरेक्टरिस्टिक्स माइनस टू हो गया तो ऐसे लिखेंगे टू। सो थोड़ा आराम से लेता हूँ, स्पीड थोड़ा स्लो करता हूँ क्योंकि ये थोड़ा कंफ्यूजिंग पार्ट है। क्या करना है कैरेक्टरिस्टिक्स के लिए, एक डिजिट के बाद डेसिमल आ जाए ऐसे फॉर्म में गिवन नंबर को लिख दो। तो कैरेक्टरिस्टिक्स टेन की पावर माइनस टू आया था तो माइनस टू तो टू बार लिखा गया। मेंटिसा निकालना है तो फॉर मेंटिसा क्या करते हैं, मेंटिसा के लिए डेसिमल को हटा ही देते हैं सीधे, एक चार डिजिट नंबर अज्यूम कर लो तो ये फोर नाइन सेवन फाइव एक फोर डिजिट नंबर बन जाता है वहां से। डेसिमल को हटाने के बाद एक फोर डिजिट नंबर बना लो, फोर नाइन सेवन फाइव एक फोर डिजिट नंबर है। तो पहले दो डिजिट की रो में जाओगे, फोर नाइन की रो में जाओगे, उसके बाद सेवन वाला कॉलम लोगे और फाइव का मीन डिफरेंस लोगे, फाइव मीन डिफरेंस में देखोगे जो भी फोर्थ डिजिट है उसका मीन डिफरेंस देखना है। तो यहाँ पे आते हैं बेटा Log Table पे, फोर नाइन वाली रो में जाओगे, फोर नाइन वाली रो में जाओगे तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा जूम आउट कर देता हूँ और फोर नाइन वाली रो अगर हम लोग देखें तो इधर है फोर नाइन वाली रो, है ना। फोर नाइन अगर रो की बात करूं मैं तो फोर नाइन वाली रो इधर है। फोर नाइन वाली रो में जाने के बाद क्या करना था हमको, फोर नाइन वाली रो में जाने के बाद सेवन वाली कॉलम में जाना है। फोर नाइन वाली रो में जाने के बाद सेवन वाली कॉलम में जाना है। तो यहाँ पे मैं कलर चेंज लेता हूँ ताकि ये कैलकुलेशन अलग हो थोड़ा। फोर नाइन वाली रो में गया, सेवन वाली कॉलम में आऊँगा तो नंबर मेरे को मिलने वाला है बेटा सेवन वाली कॉलम में आने के बाद सिक्स नाइन सिक्स फोर। एक बार क्रॉस चेक कर लेना, नंबर मिलेगा सिक्स नाइन सिक्स फोर। तो यहाँ पे लिखता हूँ उसको लाकर, ये नंबर मिलेगा सिक्स नाइन सिक्स फोर। फाइव का मीन डिफरेंस, उसी रो में आगे जाओगे, आगे जाओगे इसी रो में, और फाइव का मीन डिफरेंस, फाइव का मीन डिफरेंस आ रहा है फोर, फाइव का मीन डिफरेंस आ रहा है फोर। तो ये फाइव का मीन डिफरेंस फोर था। इन दोनों का करते हैं अपन एडिशन, तो ये हो गया six nine six four plus four किया तो ये हो गया सिक्स नाइन सेवन थ्री। और मेंटिसा लिखते वक्त जीरो पॉइंट के बाद ये नंबर लिखना है, सो मेंटिसा हो जाएगा हमारा, mantissa of Mantissa of zero point zero four nine seven five कितना होगा? जीरो पॉइंट के बाद ये नंबर लिख दो six nine seven three, six nine seven three. तो इसका कैरेक्टरिस्टिक्स है बेटा टू बार, मेंटिसा इसका zero point six nine seven three. तो जो फाइनल आंसर रहने वाला है, जो फाइनल आंसर रहने वाला है वो कितना रहने वाला, टू बार पॉइंट, इसको ऐड किया उसमें six nine seven three, two bar point six nine seven three. So I hope and believe कि LOGARITHM कैसे फाइंड आउट किया जाता है ये चीज़ तुमको यहाँ पे बहुत ज़्यादा क्लियर है। अब बढ़ते हैं बेटा, एंटी लॉग भी एक टेबल रहता है, एंटी Log Table कैसे यूज करेंगे, एंटी Log Table कैसे यूज करेंगे उस पर आते हैं। तो नेक्स्ट आया मैं एंटी Log Table के लिए, ये तो कैलकुलेशन है, यहाँ पे हमारा एंटी लॉग। तो अभी हमने पीछे पढ़ा, यही एग्जाम्पल्स हमने पढ़े कि लॉग ऑफ हंड्रेड कितना होता है two. So anti log of two अगर मैं बोलूँ, इनवर्स ऑपरेशंस होते हैं ये एक दूसरे से, जैसे स्क्वायर ऑफ फोर सिक्सटीन होता है तो सिक्सटीन का स्क्वायर रूट फोर होता है। वैसे ही लॉग ऑफ हंड्रेड अगर टू है तो टू का anti log, anti log of two will be hundred. Log of eight is eight seven zero point four, two point nine three nine seven है, so anti log of two point nine seven nine three, यहाँ पे थोड़ा इन्होंने प्रिंटिंग मिस्टेक किया लगता है, ये नाइन थ्री नाइन सेवन होगा। सो two point nine three nine seven का एंटी लॉग जो है वो एट ये ही आ जाएगा फिर से वापस। तो अगर किसी चीज़ का तुम लोग लॉग निकाल रहे हो तो उसका एंटी लॉग कैसे निकालेंगे यहाँ पे देखते हैं। So to find the anti log x हम लोग क्या यूज़ करने वाले हैं, वहाँ पे एंटी Log Table यूज़ करने वाले हैं। तो ये चीज़ तुमको तो क्लियर हो गया कि लॉग एंटी लॉग होता क्या है, जिस चीज़ का हम लोग लॉग निकाल रहे हैं उसका एंटी लॉग हम लोग निकाल सकते हैं। सो, कुछ क्वेश्चंस हम लोग यहाँ पे ले लेते हैं एंटी लॉग के लिए, कुछ क्वेश्चंस हम लोग ले लेते हैं यहाँ पे। अगर मान लो रैंडमली लिख देते हैं कि इसका एंटी लॉग हमको निकालना है, एंटी लॉग निकालते वक्त चीज़ें क्या करोगे वो भी बताता हूँ। Anti log of two bar point eight seven nine three random लिया मैंने, या पीछे जो हमने एग्जाम्पल लिया था उसका एंटी लॉग भी मैं तुमको निकाल कर बताता हूँ। पहले वही एग्जाम्पल ले लेते हैं कि जिसका हमने लॉग निकाला था, जिसका हमने लॉग निकाला था यहाँ पे आते हैं। इसका हमने लॉग निकाला log of zero point zero four nine seven five कितना है, two bar point six nine seven three. So anti log of two bar point six nine seven three क्या आएगा, ये आ जाएगा। So anti log of two bar point six nine seven three, six nine seven three निकालते हैं। और ये आंसर क्या आना चाहिए बेटा, ये आंसर क्या आना चाहिए ये भी हमको पता है, ये आंसर आना चाहिए zero point zero four nine seven five. तो देखते हैं आता है या नहीं आता है। एंटी लॉग कैसे निकालोगे ये देखते हैं पहले।
तो अभी तक मैंने एंटी लॉग स्टार्ट भी नहीं किया है। एंटी लॉग का सिर्फ डेफिनेशन बताया कि किसी नंबर का अगर हम लोग लॉग निकालते हैं, जैसे लॉग ऑफ हंड्रेड टू है तो anti log of two will be hundred, anti log of two will be hundred. अभी हमने ये नंबर था हमारे पास में, उसका लॉग ये आया था, इसका एंटी लॉग वो नंबर आना चाहिए, तो इसको सॉल्व करता हूँ। तो एंटी लॉग निकालते वक्त क्या करना है बेटा, देखो ये तो कैरेक्टरिस्टिक्स है, तो ये जाएगा टेन की पावर के फॉर्म में, ये तो जाएगा टेन की पावर के फॉर्म में, इसको छोड़ ही दो, ये जाएगा टेन की पावर के फॉर्म में। कैरेक्टरिस्टिक्स था वो तो जाने वाला है टेन की पावर के फॉर्म में। आते हैं यहाँ पे एंटी लॉग निकालने के लिए क्या करना है तुमको, ये चार डिजिट है ना, तो पहले दो डिजिट मतलब पॉइंट सिक्स नाइन, पहले दो डिजिट, सो पॉइंट सिक्स नाइन वाली रो में जाओगे, सेवन वाली कॉलम में जाओगे, थ्री का मीन डिफरेंस देखोगे, थ्री का मीन डिफरेंस देखोगे। बट ये क्या करना है, कहाँ पे देखना है, इन एंटी Log Table. कहाँ पे देखना है बेटा, ये एंटी Log Table में देखना है, लॉग टेबल में नहीं देखना है। सो इन एंटी Log Table पहले दो डिजिट की रो में जाते हैं, थर्ड डिजिट की कॉलम में आते हैं, फोर्थ डिजिट का मीन डिफरेंस लेते हैं। लॉग के वक्त भी वही करते हैं, एंटी लॉग के भी वक्त वही करना है, बट इसमें एंटी Log Table देखोगे, आते हैं एंटी Log Table पे, ये बोल रहा है जीरो पॉइंट सिक्स नाइन वाली रो में जाना है, जीरो पॉइंट सिक्स नाइन, तो जीरो पॉइंट सिक्स नाइन समथिंग ये है। जीरो पॉइंट सिक्स नाइन की रो में जाने के बाद सेवन की कॉलम में जाना था, सेवन की कॉलम में जाना था, तो सेवन की कॉलम four nine seven seven, four nine seven seven आया, फोर नाइन सेवन सेवन। और किसका मीन डिफरेंस देखना है, मीन डिफरेंस देखना है थ्री का, तो थ्री का मीन डिफरेंस है थ्री, थ्री का मीन डिफरेंस है थ्री, इसको ऐड किया तो ये हो गया बेटा four nine seven seven plus three अगर करें तो ये आएगा four nine, four nine eight zero, four nine eight zero. So I hope कि ये वैल्यू कहाँ से आई ये बता देता हूँ। फोर नाइन सेवन सेवन आया था और मीन डिफरेंस थ्री आया था, तो इधर आकर मैं लिख देता हूँ फोर नाइन सेवन सेवन तुमको मिलेगा और इसका मीन डिफरेंस थ्री, दोनों को अगर हम लोग ऐड कर दे तो ये हो जाएगा four nine seven seven plus three अगर हम लोग करते हैं तो ये हो जाएगा बेटा हमारा फोर नाइन एट जीरो। देखो यहाँ पे याद रखने वाली चीजें ज्यादा हैं, ओवर द टाइम ये सारी चीजें तुम लोग भूलोगे, विथ प्रैक्टिस ही तुमको ये हो सकता है। मैंने तुमको ऐसे रूल्स रटने वाले लिखा कर नहीं दिए। कैरेक्टरिस्टिक्स तो बहुत इजी बता दिया था, डेसिमल के बाद एक डिजिट, सॉरी एक डिजिट के बाद डेसिमल इंटू टेन की पावर के फॉर्म में लिखो, वो कैरेक्टरिस्टिक्स हो जाएगा। मेंटिसा के लिए बताया था कि डेसिमल रिमूव कर दो, चार डिजिट नंबर बनेगा, पहले दो डिजिट की रो में जाओ, थर्ड डिजिट की कॉलम में और फोर्थ के इसमें मेन डिफरेंस में। एंटीलॉग के लिए बताया कि ये तो टेन की पावर में जाने वाला है, कैरेक्टरिस्टिक्स है, ये टेन की पावर में जाने वाला है, कैरेक्टरिस्टिक्स है। सिक्स नाइन मतलब पॉइंट सिक्स नाइन बोलोगे, पॉइंट के फॉर्म में आएगा एंटीलॉग हमेशा, तो पॉइंट सिक्स नाइन ऐसे दो डिजिट के रो में जाओगे, थर्ड डिजिट सेवन की कॉलम, फोर डिजिट का मीन डिफरेंस ही आ गया। तो ये हो गया बेटा हमारा फोर नाइन एट जीरो। इसका यूज कैसे कर रहा हूँ एंटीलॉग लिखने के लिए, देखो तो antilog of, antilog of two bar point six nine seven three, इसको लिखना है तुमको एक डिजिट के बाद डेसिमल देखकर। एंटीलॉग में जो भी वैल्यू मिलेगा after addition, after addition write given number, write number, write number by giving decimal, by giving decimal, decimal after one digit, after one digit. Log के वक्त क्या कर रहे थे, जीरो पॉइंट के बाद लिख रहे थे ये नंबर। लॉग के वक्त क्या कर रहे थे, जीरो पॉइंट के बाद लिख रहे थे बेटा ये नंबर। एंटी लॉग के वक्त क्या करना है, ये जो नंबर आया इसको एक डिजिट के बाद डेसिमल प्रोवाइड कर दो, इसको एक डिजिट के बाद डेसिमल प्रोवाइड कर दो, ये कर दिया। और ये टेन की पावर, ये टेन की पावर माइनस टू, ये माइनस टू कहाँ से आया ये समझ जाना चाहिए, ये माइनस टू कहाँ से आया ये समझ जाना चाहिए। तो जो भी नंबर मिलेगा एंटी लॉग के बाद, एंटी Log Table यूज करोगे, एडिशन करने के बाद जो नंबर मिल रहा है उसको एक डिजिट के बाद डेसिमल देकर लिखना है। Logarithmic Table के वक्त क्या करते थे, जो नंबर मिल रहा था उसको जीरो पॉइंट के बाद लिख रहे थे। एंटी लॉग के वक्त क्या करना है, जो भी नंबर मिल रहा है उसको एक डिजिट के बाद डेसिमल देकर लिखो, इनटू में टेन की पावर माइनस टू। इसको अगर मैं सॉल्व करूं तो ये हो जाएगा बेटा zero point zero four nine eight zero. और मैंने पहले ही बोला था कि ये आंसर आने वाला है, क्योंकि हमने पीछे क्या किया है, इसका लॉग निकाला था zero point zero four nine seven five, तो ये आया था two bar point six nine seven three, two bar point six nine seven three. और अगर मैंने इसका एंटी लॉग निकाला तो यही वैल्यू आ गया zero point four nine eight zero आया। तो यहाँ पे कैलकुलेशंस के लिए थोड़ा सा माइनर डिफरेंस वगैरह हमारा कॉलम देख लेना, जीरो पॉइंट सिक्स नाइन में गया, सेवन वाली रो में four nine seven seven plus mean difference three, तो यही आएगा, यही आएगा। तो बहुत माइनर डिफरेंस आ रहा है, तो ऐसे कोई दिक्कत नहीं है। Zero point zero four nine seven five के जगह एट जीरो आया। हो सकता है एक आध रोज जो टेबल मैं यूज कर रहा हूँ उसके अंदर कोई वैल्यू थोड़ा सा आगे पीछे मैंने कर दिया लेते, बट ये समझ जाना चाहिए तुमको कि करना क्या था। वैसे ही और एक आध क्वेश्चन तुम लोग ट्राई कर सकते हो कि एंटी लॉग कैसे निकाला जाता है। ऐसे ही तुम लोग एक आध और क्वेश्चन ट्राई कर सकते हो कि एंटी लॉग कैसे निकाला जाता है। सो मैं आता हूँ अभी मेनली क्वेश्चन सॉल्विंग पे, तो उसमें हमको लॉग एंटी लॉग ही करना रहता है। तो आते हैं क्वेश्चन पे कि ये मेरे को एक न्यूमेरिकल दिया है, ये मेरे को एक न्यूमेरिकल दिया है, इसको हमको सॉल्व करना है और कैलकुलेटर नहीं है हमारे पास में, एग्जाम में बैठने के बाद कैलकुलेटर नहीं होता है, तो ऑब्वियस है हम लोग इसको Log Table का यूज करके सॉल्व करने वाले हैं। ऑब्वियस है इसको हम लोग Log Table का यूज करके सॉल्व करने वाले हैं। तो कैसे सॉल्व करेंगे इसको देखो, तो ये जो भी वैल्यू आ रहा है इसको अभी का मैं एक्स कंसिडर कर लेता हूँ, ये जो भी वैल्यू आ रहा है इसको अभी का मैं एक्स कंसिडर कर लेता हूँ। तो let x is equal to zero point three one two five इसका होल स्क्वायर, ये हो गया zero point four six two nine, इसकी पावर वन बाई थ्री, इसकी power one by three. Apply log on both side करते हैं, apply log on both side, तो ये क्या हो जाएगा बेटा, log of x is equal to, properly देखो मैं डायरेक्टली प्रॉपर्टीज अप्लाई कर रहा हूँ, पहले लगा होगा क्वोशेंट रूल, तो ये बन जाएगा बेटा two into log of zero point three one two five minus one by three. ये तुम लोग ऐसे भी समझ सकते हो कि ये जो टू है पहले यहाँ पे रहा होगा, minus log of zero point four nine sorry four six two nine इसकी power one by three. Log apply किया तुमने तो ये log of m by n हुआ रहेगा, उसको हम लोग log m minus log n लिखेंगे। ये टू भी क्या होगा आगे आ जाएगा, ये वन बाई थ्री भी आगे आ जाएगा, तो ये टू भी आगे आ जाएगा, वन बाई थ्री भी आगे आ गया, ये टू आगे आ गया और ये वन बाई थ्री भी जो है बेटा वो आगे आ गया तुम्हारा। तो ये तो पहले हमने लॉग की प्रॉपर्टीज लगा दी। अब क्या करते हैं, ये लॉग की वैल्यूज निकालते हैं। तो ये हो गया हमारा log of x is equal to two into, ये वैल्यू हमने फाइंड आउट करना अभी पढ़ा, लॉग का वैल्यू कैसे निकालते हैं हमने अभी पढ़ा। लॉग ऑफ zero point three one two five हमको फाइंड आउट करना है, लॉग ऑफ zero point three one two five हमको फाइंड आउट करना है। तो इसका कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होगा बेटा, एक डिजिट के बाद डेसिमल देकर लिखोगे, zero point three one two five को अपन क्या लिखेंगे, three point one two five into ten की पावर कितना लिख दोगे, माइनस वन। तो इसका कैरेक्टरिस्टिक्स कितना हो जाएगा, माइनस वन। तो ये मैंने लिखा वन बार, वन बार पॉइंट मेंटिसा निकालोगे इसका, इसका क्या निकालोगे, मेंटिसा फाइंड आउट करोगे। क्या करोगे मेंटिसा के लिए, थ्री वन वाली रो में जाओगे, थ्री वन वाली रो में जाओगे, टू वाला कॉलम तो थ्री वन वाला रो, टू वाला कॉलम तो फोर नाइन, टू वाला कॉलम तो four nine four two, two वाला कॉलम तो फोर नाइन फोर टू, और कॉलम मीन डिफरेंस देखना है फाइव का, थ्री वन टू फाइव नंबर था, थ्री वन टू फाइव नंबर था, थ्री वन वाली रो में जाओगे, टू वाली कॉलम अगर देखोगे तो four nine four two, mean difference अगर देखे तो सेवन, तो फोर नाइन फोर नाइन आ जाएगा, फोर नाइन फोर नाइन आ जाएगा। तो zero point four nine four nine, तो ये फोर नाइन फोर नाइन लिखा, फोर नाइन फोर नाइन भी मेरे अकॉर्डिंगली तुमको समझ जाना चाहिए कि कैसे आ रहा है।
अभी तुमको पीछे जो लॉग वैल्यूज फाइंड आउट करना पड़ा है उसी का यूज किया बेटा यहाँ पे, माइनस वन बाई थ्री। ये जो नंबर है इसका कैरेक्टरिस्टिक्स देखो, इसका कैरेक्टरिस्टिक्स अगर लिखना है तो इसको क्या लिखोगे, 4.629, इसको क्या लिखोगे 4.629 इंटू टेन की पावर माइनस वन, तो इसका भी कैरेक्टरिस्टिक्स कितना आएगा, 1 बार आ जाएगा। इसका भी कैरेक्टरिस्टिक्स कितना आ जाएगा, 1 बार आ जाएगा। पॉइंट मेंटिसा निकालोगे, 4 6 वाली रो में जाओगे Log Table में जाके, 2 वाली कॉलम में आओगे और 9 वाला मीन डिफरेंस, 9 वाला मीन डिफरेंस, तो four six, four six to nine था ना, तो 4 6 वाली रो में जाओगे, 2 वाला कॉलम 6 6 4 6, 2 वाला कॉलम 6 6 4 6, और मीन डिफरेंस देखना है 9 का, मीन डिफरेंस देखना है 9 का, तो यह आ जाएगा बेटा 6 6 4 6 प्लस 8, 6 6 4 6 प्लस 8 will be 6 6 5 4, 6 6 5 4। तो यहाँ पे 6 6 5 4 कैसे आ गया ये तुमको समझ जाना चाहिए, 6 6 5 4 कैसे आ गया ये भी तुमको समझ जाना चाहिए। आगे बढ़ते हैं इसमें, तो ये हो गया हमारा log of x is equals to, log of x is equals to, ठीक है। तो ये 1 बार point four nine four nine minus one by three, one bar point six six five four था, इसकी वैल्यूज हमको अभी सिंप्लीफाई करना है और बाद में एंटी लॉग निकालना है, तब जाके तुम्हारे पास में x का वैल्यू आएगा, तब जाके तुम्हारे पास में बेटा x का वैल्यू आएगा। सो ये हो गया 2 को अगर मैं मल्टीप्लाई कर दूं अंदर तो ये हो जाएगा 2 बार पॉइंट टू से अगर मैं मल्टीप्लाई करूँ तो ये 18 का आ जाएगा, आ, 2 से मल्टीप्लाई कर रहा हूँ ना, 2 नाइन जा, तो 18 का 1 आ जाएगा 5 9 8 9 8। एक मिनट रुक जाओ, इसको कैलकुलेट करता हूँ। 4949 इंटू 2 अगर मैं कर रहा हूँ, 4949 इंटू अगर मैं 2 कर रहा हूँ बेटा, तो ये हो जाएगा मेरा 9 आ जाएगा। सो 2.9898 आएगा, पहले ही बराबर था, 9898 आ जाएगा, माइनस वन बाई थ्री। यहाँ पे ध्यान दो, अब 3 से डिवाइड करना है, इसको क्या करना है बेटा, अभी हमको 3 से डिवाइड करना है, तो उसको लिख कैसे रहा हूँ ये भी मेन चीज है, उसको लिख कैसे रहा हूँ देखो, यहाँ पे 1 बार है, 3 से डिवाइड करना है तो मैं इसको क्या करूंगा, 3 के फॉर्म में लिख दूंगा, इसको क्या करूंगा, 3 के फॉर्म में लिख दूंगा। पहले ये जो नंबर है इसको अपन कैसे लिख सकते हैं, देखो 1 बार पॉइंट सिक्स सिक्स फाइव फोर, याला आपण काय लिहू शकतो, 1 बार प्लस 0.6654 लिहू शकतो, 1 बार प्लस 0.6654 लिहू शकतो। अब क्या करता हूं मैं, इसको 1 बार को क्या लिखता हूं बेटा, 3 बार प्लस 2 प्लस 0.6654 लिखता हूं।
लिख सकता हूं। माइनस वन ला अपन माइनस थ्री प्लस टू लिहिलंय, जास्त काही नाही केलंय। माइनस वन ला अपन माइनस थ्री प्लस टू लिहिलंय। क्यों लिखना है सर? क्योंकि बाहर थ्री से डिवाइड करना है अपने को, तो कैलकुलेशंस को सिंप्लीफाइड वे में लिखने के लिए जो भी नंबर बाहर बैठा है इसको क्या किया अभी देखो, थ्री बार प्लस two point six six five four लिखा, तो इसको ऐसे लिख सकते हैं। ये मैंने यहाँ पे बताया कि one bar point six six five four ला अपन one bar plus zero point six six five four लिख सकते हैं, उसको माइनस थ्री प्लस टू लिखा है। अगर बाहर फोर रहता बेटा, फोर से डिवाइड करना रहता, मान लो यहाँ पे वन बाय फोर रहता, तो अपन इसको क्या लिखते हैं, minus four plus one, minus four plus three, minus four plus three के फॉर्म में लिख देते। जो भी नंबर बाहर है उसके बार के फॉर्म में अपन ने उसको लिखा। सो आई होप कि हाँ पॉइंट तुम्हारा क्लियर है। जो भी नंबर बाहर था उसके बार के फॉर्म में अपन ने उसको लिखा है। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा log of x is equals to two bar point nine eight nine eight. ये हो रहा है डिवाइड, अभी ये वन बाई थ्री इसको डिवाइड होगा, ये वन बाई थ्री बेटा इसको डिवाइड होगा, ये वन बाई थ्री इसको डिवाइड होगा, ये वन बाई थ्री इसको डिवाइड। थ्री बार को डिवाइड करेगा तो कितना आ जाएगा, वन बार आ जाएगा, प्लस थ्री बार को डिवाइड करेगा तो कितना आ जाएगा बेटा, वन बार आ जाएगा। ये जो नंबर है इसको थ्री से डिवाइड करो, ये जो नंबर है इसको थ्री से डिवाइड करो, ये जो नंबर है इसको थ्री से डिवाइड करो, तो ये आ जाएगा हमारा जीरो पॉइंट एट आएगा, है ना, जीरो पॉइंट एट आएगा, और फिर से एट आएगा, ट्वेंटी फोर रहता है तो ऐसे करूंगा मैं two point six six five four divided by three. ये सब तुमको एग्जाम में बैठ के करना है, जो बोर्ड्स वाले बच्चे हैं, एंट्रेंस वाले बच्चों के लिए तो ये काम ही नहीं पड़ने वाला है, ठीक है। तो ये अगर हम लोग क्या करें बेटा, अभी एट से डिवाइड करें तो ये जीरो पॉइंट अगर एट से डिवाइड अगर मैं कर दूँ तो ये हो जाएगा मेरा ट्वेंटी फोर टू सिक्स, तो फिर से एट से डिवाइड करूँगा ट्वेंटी फोर टू फाइव, तो फिर से एट से डिवाइड होगा ट्वेंटी फोर वन फोर, तो ये फिर से क्या कर सकते हो फोर से zero point eight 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 four. अभी भी हमारा आंसर नहीं आया, अभी तो लॉग की कैलकुलेशन ही चल रही है। तो ये हो जाएगा हमारा log x is equals to, इसको अपन लिख सकते थे two bar plus zero point nine eight nine eight minus, इसको लिख सकते हैं अपन बेटा माइनस वन, इसको भी हम लोग माइनस टू लिख देते हैं। अब टू बार का मतलब क्या होता है बेटा, माइनस टू होता है, वन बार का मतलब minus one plus zero point triple eight four. इसको सॉल्व करो, minus two plus Zero point nine eight nine eight minus minus plus one minus आएगा zero point triple eight four minus आएगा zero point triple eight four. ये सब वैल्यूज है हमारी लॉग एक्स की। So log of x is equal to minus two plus one यानी माइनस वन आ जाएगा, माइनस टू प्लस वन यानी माइनस वन आ जाएगा। इसमें से इसको हटाओगे तुम लोग तो ये आएगा बेटा जीरो पॉइंट, ये हो गया फोर वन और ये हो जाएगा हमारा जीरो वन, तो वन जीरो वन फोर। और इसका अब हम लोग निकालेंगे एंटी लॉग, तो x is equal to anti log of x is equal to anti log of one bar point one zero one four, one bar point one zero one four. तो क्या किया बेटा हमने, पहले निकाला अपन ने लॉग अप्लाई किया पहले जो भी एक्सप्रेशन हमको फाइंड करना था, जिस एक्सप्रेशन की हमको वैल्यू फाइंड करनी थी उस पर पहले हमने क्या किया है, लॉग अप्लाई किया है। उसके बाद लॉग की वैल्यूज निकाली, कैरेक्टरिस्टिक्स प्लस मेंटिसा यानी लॉग का वैल्यू होता है, कैरेक्टरिस्टिक्स प्लस मेंटिसा यानी लॉग का वैल्यू। इसको सिंप्लीफाई किया। यहाँ पे एडजस्टमेंट तुमको अच्छे से समझना है कि वन बाई थ्री था, इसीलिए हमने ये वन बार को क्या किया है बेटा, थ्री बार प्लस टू पॉइंट के फॉर्म में लिखा। अगर यहाँ पे फोर रहता तो फोर बार के फॉर्म में लिखते उसको, इसको इसको डिवाइड किया, इसको डिवाइड किया, ये आया, सिंप्लीफाई किया, यहाँ तक पहुंच गए। एंटी लॉग निकालना है, एंटी लॉग निकालने के लिए मैंने तरीका बताया हुआ है। टेन में जाओगे, टेन में जाकर वन वाली रो में आओगे और फोर वाला मीन डिफरेंस देखोगे, फोर का मीन डिफरेंस आप लोग यहाँ पे देखने वाले हो। तो यहाँ पे आते हैं बेटा टेन वाला एंटी लॉग, टेन वाला anti log zero point zero point one zero, sorry zero point one zero वाली एंटी लॉग में जाओगे और वन वाली कॉलम में आ जाओ तो जीरो पॉइंट वन जीरो यहाँ पे है, वन वाला कॉलम मतलब वन टू सिक्स टू और फोर का मीन डिफरेंस तो वन टू सिक्स टू, फोर का मीन डिफरेंस वन, one two six three, one two six three आया, वन टू सिक्स टू आएगा और ये वन था तो ये आया पूरा total. X is equal to हो जाएगा one point two six three. Anti log लिखते वक्त बोला था वन टू सिक्स थ्री बन रहा है तो एक डिजिट के बाद डेसिमल देकर लिखो। एंटी लॉग के लिए बोला था एक डिजिट के बाद डेसिमल देकर लिखो। सो one point two six three into ten की पावर माइनस वन, टेन की पावर माइनस वन कहाँ से आया सर टेन की पावर माइनस वन? ये जो है बेटा ये कैरेक्टरिस्टिक्स है तो ये टेन की पावर माइनस वन। सो ये होगा हमारा फाइनल आंसर, एक्स का वैल्यू zero point one two six three. अब कैलकुलेटर लो, अब कैलकुलेटर लो और ट्राई करो कि ये जो कैलकुलेशन था, ये जो कैलकुलेशन था इसका वैल्यू ये आता है क्या। तो कैलकुलेटर से ट्राई करते बेटा zero point three one two five का पावर जाना है, इसकी पावर जाना है ना, तो ये स्क्वायर, तो ये ऊपर वाली वैल्यू आएगी, ऊपर वाली वैल्यू आएगी zero point zero nine seven six five. नीचे वाली वैल्यू अगर मैं बात करूं तो नीचे वाली वैल्यू थी हमारी 0.4629, इसकी पावर वन बाई थ्री, 0.33, तो ये हो गया 16.6540। अब करता हूँ 0.09765 divided by 16.6540, 6540। Calculations एक बार हमको चेक करने पड़ेंगे, मतलब ये ऊपर जो मैंने की है इसी को एक बार आप कैलकुलेटर पे चेक करो, इसी को आप कैलकुलेटर पे चेक करो। मेरे पास इसका आंसर अगर है तो मैं आपको बता देता हूँ कि इसका आंसर वन पॉइंट, अ, इसका अगर हम लोग बात करें तो 0.1263, it is a correct answer बेटा। आंसर है मेरे पास में, मैंने क्रॉस चेक किया, आप इसको एक बार कैलकुलेटर से क्रॉस चेक कर लो। तो ये मैंने पूरा करेक्ट सॉल्व किया है। कैसे सॉल्व किया गया देखो, पहले हमने लॉग अप्लाई किया, फिर ये लॉग की वैल्यूज कैरेक्टरिस्टिक्स प्लस मेंटिसा से, ये एक एडजस्टमेंट हमेशा याद रखें। और एक क्वेश्चन मैं करवा देता हूँ इस टाइप का, और एक क्वेश्चन मैं करवा देता हूँ इस टाइप का, ताकि तुमको बेटर आइडिया आ जाए। इसका वैल्यू हमको निकालना है बेटा, तो हम लोग क्या करेंगे, पहले इसको एक्स बोल देंगे। ये हो गया हमारा 2.41 का स्क्वायर इंटू 2.61 अपॉन 1.374। So apply log on both side कर देते हैं, apply log on both side. So अगर हम लोग लॉग अप्लाई करें तो ये क्या हो जाएगा, log of x is equal to, अगर लॉग अप्लाई करें तो ये हो जाएगा लॉग ऑफ 2.41, लॉग की प्रॉपर्टी लग रही है पहले, लॉग ऑफ 2.141 का square plus log of 2.61 minus log of 1.374, log of 1.374। क्या करेगा बेटा ये लॉग, ये लॉग क्या करेगा, इस 2 को आगे ले लेगा, ये लॉग क्या करेगा, इस 2 को आगे ले लेगा। सो ये हो गया ऐसे। प्रॉपर्टी लगाने के बाद हम लोग पहुंचेंगे इधर, प्रॉपर्टी लगाने के बाद हम लोग पहुंचेंगे इधर। आगे बढ़ते हैं, इसमें लॉग की वैल्यूज निकालना मैंने तुमको ऑलरेडी पढ़ाया है। तो ये हो गया log of x is equal to 2 into, यहाँ पे आएगा लॉग का वैल्यू लॉग ऑफ 2.41, लॉग ऑफ 2.41। ऑलरेडी एक डिजिट के बाद डेसिमल देकर लिखा है, कैरेक्टरिस्टिक्स कितना होगा इसका जीरो, कैरेक्टरिस्टिक्स कितना होगा इसका जीरो। 2.41 इंटू 10 की पावर जीरो लिखा ना, तो कैरेक्टरिस्टिक्स हो गया इसका जीरो। कैरेक्टरिस्टिक्स के लिए एक डिजिट के बाद डेसिमल देकर लिखो और 10 की पावर जो रहेगी एडजस्ट करने के बाद उसी को हम लोग कैरेक्टरिस्टिक्स बोलते हैं। तो ये जीरो पॉइंट। अब निकालना है मेंटिसा, तो डेसिमल हटा दिया तो 2 4 की रो में जाओगे, 2 4 की रो में जाओ, 1 की कॉलम में आओ, 2 4 की रो में जाओ, 1 की कॉलम में आओ। तो ये Log Table 2 4 की रो में जा रहा हूँ, 1 की कॉलम में आ रहा हूँ, तो 3 8 2 0 और 0 का मीन डिफरेंस नहीं आएगा। सो ये हो गया 2 4 की कॉलम में जाकर 3 8 2 0, 3 8 2 0, 3 8 2 0।
तो Log Table से जो वैल्यू आता है एडिशन करने के बाद वो जीरो पॉइंट के बाद ही लिखते हैं, पॉइंट के बाद ही हम लोग उसको लिखते थे। ये मेरा अकॉर्डिंगली क्लियर है। इसका भी कैरेक्टरिस्टिक्स कितना बेटा, जीरो पॉइंट। मेंटिसा कैसे निकालोगे, 26 की रो में जाओगे, वन वाली कॉलम में आओगे, 26 की, अरे मैंने गलत कर दिया, एंटी लॉग वाली टेबल में देखा है क्या मैंने इसके पहले, एक बार मैं देख लेता हूँ किसका था वो, टू फोर वन की कॉलम में जाकर, टू फोर नहीं बराबर देखा था, टू फोर वन की कॉलम में जाकर थ्री एट टू जीरो। अब देखना है ट्वेंटी सिक्स, ये तुम लोग बेटा लिखते ही चलो, नोट में लिखते, अपनी नोटबुक में तुम लोग लिखोगे तभी तुमको ये देखना इजी जाएगा। तो ट्वेंटी सिक्स की रो में जाओगे और आओगे बेटा तुम लोग वन की कॉलम में, ट्वेंटी सिक्स की रो में जाकर वन की कॉलम फोर वन सिक्स सिक्स, तो ये आ गया फोर वन सिक्स सिक्स माइनस, इसका भी कैरेक्टरिस्टिक्स कितना है, जीरो ही है, ये भी एक डिजिट के बाद डेसिमल के फॉर्म में लिखा है, तो जीरो पॉइंट। अब जाओगे बेटा वन थ्री की रो में सेवन की कॉलम में, वन थ्री की रो वन रो में सेवन की कॉलम में, वन थ्री की रो सेवन की कॉलम, तो वन थ्री सिक्स सेवन और मीन डिफरेंस फोर का one three six seven plus thirteen, तो one three eight zero, one three eight zero, one three eight zero. So ये ज़्यादा कैलकुलेटिव वाला क्वेश्चन नहीं है, सीधे सीधे आ गया log x is equal to two से अगर हम लोग मल्टीप्लाई कर दे तो ये हो जाएगा zero point zero four sixteen का वन कैरी हो गया, थ्री टू ज़ा सिक्स सेवन आ जाएगा, plus zero point four one six six minus zero point one three eight zero. तो ये जो भी आएगा बेटा ये आएगा log x का वैल्यू, ये जो भी आएगा ये आएगा log x का वैल्यू। अब मैं थोड़ा कैलकुलेटर यूज करता हूँ, कैलकुलेशंस कैसे करना है मैंने तुमको बता दिया है। ये जो वैल्यू है इसको मैं कैलकुलेट कर लेता हूँ, zero point seven six four zero plus zero point four one six six plus, नहीं माइनस आएगा इधर, ये जो भी वैल्यू आ रहा है इसमें से माइनस करना है, माइनस करना है zero point one three eight zero, तो ये आ गया one point zero four two six. देखो भाई कैलकुलेटिव वाला पार्ट है इसलिए क्रॉस चेक कर रहा हूँ, बाकी मेरे को ऐसे कोई कंसर्न नहीं है इससे। One point zero four two six correct है। So log x is equal to हो गया था तो x is equal to anti log of, anti log of one point zero four two six. Anti log कैसे निकालते हैं, ये तो जाएगा टेन की पावर में, टेन की पावर वन माइनस वन नहीं, टेन की पावर वन, ये जो है ये जाएगा टेन की पावर में, और इसके पहले का जो नंबर है वो आएगा तुम्हारा कैसे, जीरो फोर का एंटी लॉग देखोगे, पॉइंट जीरो फोर का एंटी लॉग, पॉइंट जीरो फोर का एंटी लॉग टू और टू सिक्स में है ना, पॉइंट जीरो फोर का एंटी लॉग, तो पॉइंट जीरो फोर का एंटी लॉग, टू वाला रो देखा तो वन वन जीरो टू और सिक्स का मीन डिफरेंस टू, सिक्स का मीन डिफरेंस टू, क्या करना था, क्या करना था, जीरो फोर की रो में जाकर टू वाला कॉलम, टू वाला कॉलम वन वन जीरो टू और सिक्स का मीन डिफरेंस, सिक्स का मीन डिफरेंस इज टू, तो भूल रहा हूँ रुको, point zero four one one zero two plus two, तो one one zero four, one one zero four, one one zero four मिल रहा है, एक डिजिट के बाद डेसिमल देकर लिख दूंगा वन वन जीरो फोर। सो ये तुम लोग अपने कैलकुलेटर पे इजीली कर सकते हो। Final answer will be eleven point zero four, final answer will be eleven point zero four. So answer check करते, eleven point zero four is correct answer. So I hope and believe कि ये वाला पार्ट तुमको समझ गया कि कैसे हैंडल करना है। इसको ऑर्डर वाइज थोड़ा पहले कर देता हूँ मैं ताकि तुम लोग पढ़ने में इजी जाइए। सो ये क्वेश्चन थोड़ा इजी था पिछले क्वेश्चन से। पिछले क्वेश्चन में एक एडजस्टमेंट दिया हुआ था, पिछले क्वेश्चन में एक एडजस्टमेंट दिया हुआ था कि वन बाई थ्री से डिवाइड हो रहा है तो इसको थ्री बार के फॉर्म में लिखा है। अब नेक्स्ट जो क्वेश्चन है बेटा, इसको मैं होमवर्क कर देता हूँ, इसको तुम लोग होमवर्क के पार्ट से सॉल्व कर लो। पहले लॉग लगाओगे, लॉग क्या करेगा, ये स्क्वायर रूट का वन बाई टू को आगे लेगा, लॉग की प्रॉपर्टीज लगेगी, फिर एंटी लॉग वगैरह लगेगी। सो आई होप कि आज का जो सेशन है इसमें एंटी लॉग, लॉग ये फाइंड आउट करना तुमको क्लियर हो गया। अ, हमने चेंज ऑफ बेस रूल वगैरह भी वहाँ पे पढ़ा है। सो आज का जो सेशन रहेगा बेटा, आज का जो सेशन रहेगा है ना, इसमें दो स्लाइड या दो क्वेश्चंस बच गए, वो PYQs ही बच गए घूम फिर कर। तो वो जब हम लोग वन शॉट्स वगैरह करवाएंगे JEE वगैरह के टाइम पे तो वहाँ पे कवर हो जाएगा। तो ऐसे कोई डरने की बात नहीं कि सर आपने PYQ की क्वेश्चन अभी नहीं करवाए। टाइम का रिस्ट्रिक्शन है मेरे पास में कुछ, तो आज का सेशन जो है मैं आज यहीं पे कंप्लीट करता हूँ। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे बेटा, Logarithm की जो बेसिक प्रॉपर्टीज है, लॉग एंटी लॉग का टेबल है, ये सारी चीज़ें तुमको क्लियर रहनी चाहिए। होमवर्क की अगर बात करें तो डीपीपी सॉल्व कर लो, और एक्सरसाइज अगर तुम लोग देखते हो Logarithm का तो फंक्शन चैप्टर में मिलेगा तुमको, state board के, अ, एम टू का अगर तुम लोग बुक देखते हो तो फंक्शन चैप्टर में तुमको Logarithm मिलेगा बेटा। सो लॉग ऐसे सेपरेट चैप्टर हमको नहीं मिलता है वहाँ पे, बट ये सारी चीज़ें तुमको क्लियर रहनी चाहिए। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you, bye bye, good bye.